Hello everyone, मेरा नाव है जोती राज, welcome back to education भरिया, देखो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं तुमारे class 10 maths का chapter number 3, pair of linear equation in two variable, अब देखो भले इस chapter का नाम बढ़ाओ, लेकिन यह तो chapter है न, यह तुमारे book का सबसे easiest chapter है, इसमें बस कुछ basic concept है, अगर तुम समझ लोगे, इस chapter से कैसा भी question आ जाए तुमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा, और as usual जैसे हम पिछले chapters को पढ़े थे, और साथी साथ उनके NCRT के जितने भी exercise के questions है, उन्हें solve करा था, उसी तरह से आज इस chapter के NCRT book के exercises को हम solve करेंगे, pair of linear equation in two variables chapter में, total तीन exercise हैं, exercise 3.1, exercise 3.2 and exercise 3. 3.3, तीनो की तीनो इस video में आज हम cover करेंगे, और साथी साथ इस chapter में जितने भी concepts है, सब कुछ अच्छे से पढ़ेंगे, बस मेरा तुम सबसे इतना ही request है, कि तुमारे आज पास जितने भी distracting चीज़ें हैं, उन्हें switch off कर दो, अपनी phone की notification को भी off कर दो, अगर तुमारे घ वीडियो को एक तुम ध्यान से देखो, और साथ में अपने पास एक copy और एक pin भी रखना, क्योंकि जैसे-जैसे मैं तुमें question को solve कर रहा हूंगा, मैं चाहता हूँ कि तुम भी question को solve करते जाना, तुम लोग मेरा wait मत करना, कि जब sir answer निकालेंगे, तब हम लोग भी निकाले क्योंकि maths देखने की चीज नहीं होती है, solve करने की चीज होती है, चाहे मैं कितना भी इच्छा से पढ़ा दू, अगर तुम्हों खुद से solve नहीं करोगे, तो exam से पहले भूल जाओगे, ठीक है, I hope से तुम्हें समझ में आ गया हो कि तुम्हें क्या करना है, इसलिए video को ध् अब start करते हैं हम लोग इस चाप्टर के expression को, तो सबसे पहले हम लोग चाप्टर का नाम का मतलब समझते हैं, देखो linear equation in two variable का मतलब क्या होता है, example से समझाता हूँ, यह एक equation है, इसमें लिखा गया है, 2x plus 3y minus 11 is equal to 0, तो यहाँ पर तुम देख रहे होगे, यह जो तुम्हा यह उन्य एक हम variable बोलते, तो यहाँ पर तुम देख बारहे होगे, कि x के उपर जो power है, y के उपर जो power है, वो one है, राइक के उपर जो power है, य कुछ नहीं लिखा वह होता है, तो यहाँ पर तुम्हाँ भी variation के उपर one से जाधा power नहीं है, किसी के उपर power 2, 3, 4 नहीं है, तो तो ऐसा equation जिसमें variable का highest power 1 होता है, उसे हम linear equation बोलते हैं, और linear equation in two variable का मतलब, यहाँ example सो ही समझो, इस line में तुम देख पा रहे होगे, कि total कितनी variable है, दो variable है, एक x है और एक y है, तो वही हो गया तुमारा linear equation in two variable, यह पूरा equation linear equation है, एक x है और एक y है, तो कितना हो गया total, दो variable ह गया, तो इस chapter का नाम linear equation in two variable इसलिए है, क्योंकि इस पूरे chapter में, हम इस type के equation को ही solve करने वाले हैं, अगर तुम्हें sort में बताऊं, तो कुछ खास नहीं करना है, इस पूरे chapter में दुखों में क्या करना है, तुम्हें एक ऐसा equation देदेगा, उसी तरह से तुम्हें एक दूसर बहुत ही basic सा चीज है, लेकिन समझ लेते हैं, देखो, linear equation in two variable का जो standard form होता है, वो ऐसा होता है, ax, by, c1 equals to 0, ax plus by plus c2 equals to 0, तुम्हें देखोगे, यहां पर a1 है, a2 है, b1 है, b2 है, c1 है, c2 है, अब यहां पर यह जो a, b, c है न, यह क्या है, यह constant है, constant क्या होता है, constant का मतलब ह fixed value, मतलब जिसका कभी भी value change ना किया जा सके, जैसे कि 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया, यह जो भी numbers होते हैं न, इनका values कभी change नहीं किया जा सकता है, for example, जो number अभी 2 है, आज से 5 साल बार जाके भी उससे 2 ही बुलाएंगे, और उसका value भी 2 ही रहेगा, आज से 1000 साल बा कि हम variable क्यों बोलते हैं, variable इसलिए बोलते हैं, क्योंकि x और y का value change हो सकता है, हम x और y के जगा पे कुछ भी रख सकते हैं, x और y का कोई fixed value तो नहीं होता है, वही तो हमारा काम होता है, हमें question में दिया रहता है, x और y का value find करो, और करी बार तो x और y के multiple values आ जाते हैं, यह equation का जो तुमारे standard form होता है, वो कुछ ऐसे होता है, अब देखो अगर तुम्हें कोई भी 2 equation से a, b, c find करने बोलेगा, तो तुम लोग easily कर दोगे, चलो, एक बात देख भी लेते हैं, एक example देखते हैं, यह 2 equation तुमें given है, ठीक है, यह equation 1 और यह equation 2, अब देखो इसमें a1 क्या होगा, क्या होगा, a1 2 होगा, ठीक है, क्या होगा, a1 2 होगा, अगर मैं a2 का बात करें, तो a2 क्या होगा, a2 क्या होगा, a2 यहाँ पर जो लिखा है, वो होगा, तो a2 यहाँ पर 2 हो जाएगा, तो मैं यह वला form को देख रहे हो न, a, a, b1, b1, c1, c1, a2, a2, b2, b2, c2 यही फ़लफा हम है ठीक है उसी तरह से हम यहाँ पर B1 by B2 लिखते है तो B1 क्या है यहाँ पर? 3 है ठीक है B2 क्या है यहाँ पर? बताओ बताओ बहुत चाले लोग बताएंगे 4 है 4 नहीं है, माइनस 4 है हमें हमिसा माइनस प्लस का ध्यान रखना है यहाँ पर माइनस 4 होगा, ठीक है फिर यहाँ पर C1 क्या है? C1, C1, C2 लिख देते है C1 क्या है? तुम लोग इज़ी देख के बताओ सा, तुम 11 है लेकिन गलत होगा, 11 नहीं है यह माइनस 11 है, हमेज़ा हमें negative positive का value ध्यान रखना है, ठीक है और नीचे C2 क्या है? 24 है तो इस तरह से तुम लोग A1, A2, B1, B2 C1, C2 find कर सकते हो अब यह चीज़ में तुमें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आगे questions में बहुत जादा काम देगा बहुत simple सा चीज है A1 यह हुआ, B1 यह हुआ, C1 यह हुआ उसी तरह से A2 यह हुआ, B2 यह हुआ, C2 यह हुआ ठीक है, बहुत simple सा चीज है लेकिन पता होना चाहिए बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है एक्जाम तरह में बहुत simple सा चीज है लेकिन गल्ती करके आ जाते हैं तो अब हम लोग जानेंगे कि हम लोग X और Y का value कैसे find कर सकते हैं ठीक है, तो मैं दो equation दे दिया अब X और Y का value find करना है तो कैसे कर सकते हैं तो देखो इसका 3 method होता है क्या क्या method होता है एक graphical method होता है एक substitution method होता है और एक elimination method होता है और यह 3 ही method equally important है ऐसा नहीं कि तुम कोई भी एक method को learn कर लोगे और exam में चले जाओगे क्योंकि exam में ऐसे नहीं बोलता है कि बस X और Y का value find करो तुम्हें exam में बोलेगा कि X और Y का value find करो from graphical method या कभी बोल देगा from substitution method या कभी बोल देगा from elimination method तो तुम्हें याद तो तीनों करने है और तुम्हें तीनों का process पता होना चाहिए देखो बहुत ज़्यादा आसान है तुम्हें easily याद हो जाएगा मतलब कि समझ में आ जाएगा मैस याद करने वाली चीज नहीं होती है ठीक है एक एक करके देखेंगे देखो जो graphical method है न उस पे based तुम्हारा पूरा 3.1 का exercise है उसी तरह से जो substitution method है उस पे based तुम्हारा पूरा 3.2 का exercise है और जो elimination method है उस पे based तुम्हारा पूरा 3.3 का exercise है और उसके बाद पूरा का पूरा chapter खतम हो जाता है तो basically हर method के उपर तुम्हें एक exercise solve करना है तो I hope से तुम्हें समझ में आगया होगा कि ये सारे methods कितने जादे important है हम लग start करेंगे सबसे पहले वाले से graphical method से जो कि असानी है लेकिन जो बाकी के दो method है वो first वाले से भी बहुत जादा असान है बहुत मज़ा आएगा चल स्टार्ट करते है अब देखो graphical method नाम से ही पता चल रहा है कि तुम्हें इसमें graph draw करके x और y का value find करना है अब देखो कैसे find करना है इसका process क्या होता है वो ध्यान से समझना मैं तुम्हें example लेके समझाओंगा देखो तुम्हें 2 equation given रहता है ठीक है हम कोई भी equation ले लेते हैं एक ले लेते हैं 2x plus 3y plus 5 equals to 0 ठीक है दूसरा equation ले लेते हैं 3x plus 2y plus 4 equals to 0 यहाँ पर तुम देखोगे हम a1, a2 और b1 by b2 इसको compare करेंगे क्यों करेंगे आगे बताता हूँ क्योंकि यही process होता है ठीक है ध्यान से देखना a1 क्या हो जागा? a1 तुमारा 2 हो जाएगा है न? a2 क्या हो जाएगा? a2 तुमारा 3 हो जाएगा तुम्हें standard form पता होगा न? नहीं पता है तो पीछे जागे देख लेना यहीं तुमारा standard form है ठीक है? a2 क्या होँ? तुमारा 3 हो गया उसी तरह से b1 क्या होगा? यहाँ पे 3 होगा और b2 क्या होगा? यहाँ पे 2 होगा तो यहाँ पे तुम देख सकते हो a1 by a2 b1 by b2 की equal नहीं है न? नहीं है न? 2 by 3 यहाँ पे value आ रहा है यहाँ पे 3 by 2 आ रहा है same नहीं है, अलग values है तो इससे क्या conclusion निकला कि a1 by a2 is not equal to b1 by b2 तो जैसे ही ये conclusion निकलता है ना, एकड़म रट लो, याद कर लो इस चीज़ को, कि जैसे a1 by a2 b1 by b2 के equal नहीं निकलता है तो इसका मतलब इसका जो graph बनेगा उसमें intersecting lines होगा कैसा line होगा, ऐसा line बनेगा तुमारे graph में और यहाँ पर जिस point पर intersect करेगा ना, वो तुमें x और y का value देगा और एक चीज़ समझे लो जब भी intersecting lines बनता है तब उस equation का बस एक ही solution निकलता है ठीक है, इस चीज़ को clear रखना यह तुमारे सबसे पहला वाला था ठीक है, जब a1 by a2, b1 by b2 का एकवल नहीं होता है जब a1 by a2, b1 by b2 का एकवल नहीं होता है तब intersecting lines बनता है कैसा lines बनता है, ऐसा line बनता है ठीक है और इस case में equation का solution बस एक ही आता है कितना solution आता है एक ही आता है उसी तरह से हम दूसरा example ले लेते हैं ठीक है हम ले लेते हैं 2x plus 3y plus 5 equals to 0 ठीक है, दूसरा equation ले लेते हैं 4x plus 6y plus 10 equals to 0 इस case में अब देखो हम a1 by a2, b1 by b2, c1 by c2 को compare करेंगे ठीक है a1 by a2, क्या हो जाएगा a1 तुमारा 2 हो गया a2 तुमारा 4 हो गया उसी तरह से जब हम b1 by b2 को compare करेंगे क्या हो जाएगा b1 3 हो जाएगा, b2 6 हो जाएगा उसी तरह से जब हम c1 by c2 को compare करेंगे क्या हो जाएगा c1 5 है, और c2 10 है यहाँ पर दूम देख सकते हो, सारे कटने वाले है साड़े कटने वाले है ना 2 बंजा 2, 2 तू जा 4, 1 बाई 2 यहाँ पर आ गया 3 बंजा 3, 3 तू जा 6, 1 बाई 2 यहाँ पर भी आ गया 5 बंजा 5, 5 तू जा 10, 1 बाई 2 यहाँ पर आ गया A1 बाई A2 का भी value 1 बाई 2 है है ना, A1 बाई A2 का भी value 1 बाई 2 है B1 by B2 का value भी 1 by 2 है और C1 by C2 का value भी 1 by 2 है देख पा रहे हो ना 1 by 2 है सब का ठीकिया 1 by 2 1 by 2 1 by 2 आ गया इससे क्या conclusion निकला कि A1 by A2 equals to B1 by B2 equals to C1 by C2 है तो जब भी ऐसा होता है ठीक है जब भी A1 by A2 B1 by B2 और C1 by C2 तीनों equal हो जाते हैं ना equation के तब क्या बनता है तब coincident line बनता है coincident line कैसा होता है देखो एक line ऐसा बनेगा और जो दूसरा line होगा ना वो भी इसी के उपर बनेगा ऐसा बनेगा तो जब line के उपर line बनता है तो उसको हम लोग coincident line बोलते हैं और जब भी coincident line बनता है तो उस case में उस equation का बहुत सारा solution होता है और विसी बात है इस case में बहुत सारा solution निकलता है अब देखो equation को कैसे solve करना है और graph कैसे बनाना है वो हम अगले page में देखेंगे अभी जो यहाँ पर मैं तुमें समझा रहा हूँ न वो समझने की कोसिस करो बहुत एक basic चीज़ बतावा हो तुम लोग को दो equation given रहता है और उन दोनों equation के जो constant terms होते हैं मतलब A1, A2, B1, B2, C1, C2 इन सब को compare करके हम यह find कर सकते हैं कि तुमारे graph में जो lines बनेगा वो कैसा बनेगा जैसे A1 by A2, B1 by B2 को equal नहीं था तब क्या बन रहा था? तब intersecting lines बन रहा था जब A1 by A2, B1 by B2, C1 by C2 सब equal आ रहे है तब कैसा बन रहा है? Coincident line बन रहा है और उसी तरह से अगर कोई दो equation given है जिसमें A1 by A2 equal है B1 by B2 के लेकिन यह सब C1 by C2 के equal नहीं है तो उस case में parallel lines बनेगा मतलब कि ऐसा line बनेगा दू अलग-अलग lines बनेगे तुमारे graph में और दोनों parallel होंगे चलो ऐसे equation का भी example लेके देख लेते हैं ऐसे equation का भी example ले लेते हैं कुछ नहीं 2x plus 3y plus 5 equals to 0 और एक equation ले लेंगे हम 4x plus 6y plus यहाँ पे 7 ठीक है? equals to 0 अब इस case में तुम देखो A1 by A2 जब हम करेंगे A1 by A2 क्या हो जाएगा? A1 2 और A2 4 ठीक है? इसको जब तोड़ देंगे 2x2, 2x4 तो यह 1 by 2 आ जाएगा A1 by A2 क्या आ गया? तुमारा 1 by 2 आ गया ठीक है? उसी तरह से हम ले लेते है B1 by B2 B1 by B2 क्या है तुमारा? 3 और 6 ठीक है? इसको भी तोड़ोगे तो 1 by 2 आ जागा 3 1 जब 3, 3 2 जब 6 1 by 2 तुम देख रहे हो A1 by A2 equals to B1 by B2 आ गया ठीक है? अब C1 by C2 लेते हैं C1 by C2 अब इस case में तुम देख रहे हो C1 क्या है? 5 है और C2 क्या है? 7 है यह तूटने वाला तो है नहीं ठीक है? इसका value क्या आ गया? 5 और 7 तो यहाँ पर तुम देख पा रहे होगे कि A1 by A2 equals to B1 by B2 है है ना? A1 by A2 equals to B1 by B2 है लेकिन तुम एक और चीज़ नोटिस करोगे कि यह not equal to है C1 by C2 के है ना? A1 by A2 B1 by B2 के equal तो है 1 by 2 1 by 2 दुनों का value आ रहे है C1 by C2 का value 5 by 7 आ रहे है मतलों equal to नहीं है तो जब भी दो equation कुछ ऐसा given हो जहाँ पर A1 by A2 B1 by B2 के equal हो लेकिन C1 by C2 के equal नहीं हो तो उस case में जो तुमारा graph बनेगा ना? उसमें parallel lines बनेगा और अगर parallel lines बनेगा तो इस case में उस equation का कोई भी solution नहीं निकलेगा ओव्यसी बात है जब lines एक दुसरे को touch ही नहीं करेगा तो उस equation का solution निकलेगा कैसे? तो I hope से तुमें समझ में आ गया होगा कि जब भी graphical method का हम use करेंगे तो कैसे हम दो equation को compare करेंगे कैसे compare करेंगे? उनके constant values को लेकर और ये उन equation पर depend करेगा कि उनका constant value कैसा है और उनका कैसा line बनने वाला है graph में. अब हम लोग equation को solve करेंगे और graph बना कर भी देखेंगे ठीक है? अब देखो यहाँ पर मैंने एक example लिया है इस example के बद से मैं तुम मैं बताऊंगा कि graph कैसे बनाते हैं. सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इन दोन equation के हिसाफ से इस graph में कैसा line बनना चाहिए हमने पिछले page में ही समझाता सबसे पहले हम क्या करेंगे? A1 by A2 देखेंगे क्या है? A1 क्या है 2 है? A2 क्या है? 3 है 2 और 3 है B1 by B2 क्या है? B1 by B2 क्या है? B1 क्या है? तमारा 3 है और B2 क्या है? 2 है सीधा सीधी दिख रहा है कि ये दोनों equal नहीं है दिख रहा है ना? A1 by A2 is not equals to B1 by B2 A1 by A2 is not equals to B1 by B2 इस case में हमने क्या देखा था? इस case में हमने सीखा था कि intersecting line बनेगा, है ना, हमने सीखा था था ना intersecting line बनेगा, पीछे देख लो, जब even by a to b even by b to equal नहीं होता है, तो उस case में क्या बनता है, intersecting line बनता है, और कितनी solutions होते हैं, बस एक ही solution होता है, ठीक है, बहुत simple था, तो इस case में भी y दिख रहा है हमें, यहाँ पर उपर भी given है, कि यहाँ पर intersecting line बन रहा है, ठीक है, अब हम लोग जल्दी से, दूरे equation को solve करके देखते हैं, कि graph में कैसा line बनता है, सबसे पहले उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें x और y को assume करना पड़ेगा, यहाँ पर हमने x लिख लिख और y लिखा ठीक है, x और y, तो यहाँ पर दो equation given है, equation 1 और equation 2, सबसे पहले हम equation 1 के लिए x और y को assume करते हैं, तो हम equation 1 को कुछ ऐसा लिख सकते हैं, लिख सकते हैं की नहीं, 2x plus 3y equals to 8, यहाँ पर minus 8 है, उसको 0 को side बेज़ेंगे, तो क्या हो जाएगा, plus 8 हो जाएगा है, अब यहाँ पर ह y का value कुछ भी assume कर सकते हैं, suppose अगर हम y को 0 रख देते हैं, y को 0 रख देते हैं, तो इसका value क्या आ जाएगा, 3 0s are 0, 2x is equal to 8, यह तो 0 हो गया नहीं पार्ट, तो 2x is equal to 8 आ जाएगा, तो x क्या हो जाएगा, 2 4 जाएगा, 2 नीचे जाएगा, तो divide होगा, x का value 4 आ जाएगा, इसका मितलब जब हमने y का value 0 रखा, तो x का value क्या आया, 4 आया, है न, 1 आ गया हमारा, 0 और 4, उसी तरह से हमें एक और find करना है, एक और कैसे find कर सकते हैं, कुछ भी रख के देखते हैं, अगर हम y का value 2 रखते हैं, अगर हम y का value 2 रखते हैं, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, y क x का value कितना आता है, 2 x is equal to 8, यह आजए 3 to the 6 उदर जाएगा, तो minus 6 हो जाएगा, तो 2 x is equal to 2, 2 x is equal to 1, ठीक है, तो इस तरह से हमें x का value यहाँ पर 1 मिल गया, यह हमें किस के लिए मिला, यह हमें मिला पहला equation के लिए, हम पहला equation को solve कर रहे थे, ठीक है, 2 x plus 3 minus 8 equals to 0, उसी तरह से हमें दूसरे equation के लिए भी 2 value find करने है, ठीक है, हमें दूसरे equation के लिए भी 2 value find करना है, बहुत असानी से कर लेंगे, यह दूसरा equation है, तुमारा, ठीक है, इसके लिए भी हम बहुत easily कुछ भी assume कर लेंगे, सबसे पहले equation को हमने कुछ ऐसे लिख सकते है, 3 x plus 2 y equals to 7, यहाँ पर minus 7 है, उसको उधर बेजेंगे 0 के तो plus 7 हो जाएगा, अब देखो यहाँ पर अगर हम x का value 1 लेते हैं, तो क्या हो जाएगा y का value, अगर हम यहाँ पर x क पहले x और y यहाँ पर लिखेंगे, x का value हमने 1 assume किया है, तो जब हम x का value 1 assume करेंगे, तो 3 into 1 हो जाएगा, और 2y equals to 7 हो जाएगा, यहाँ से y का value निकल जाएगा, निकल जाएगा, 2y equals to, यह जो 3 है वो अधर चला जाएगा, 7 minus 3, तो यह हो जाएगा, 2y equals to 4, साथ में 3 किया 4 होता है, तो y equals to हो जाएगा, 2 जब नीचे जाएगा, यह divide होगा 2, ठीक है, तो इसे क्या है, तुम्हार y का value 2 आया, अब देखो, यहाँ पर confused होने वाली बात नहीं है, मैं भी जब class 10 में था, मैं बहुत ज़्यादा confused हो गया था, कि यह teacher क्या बता रहा है, खुद से assume करना ह एसा थोड़ी होता है, मैं यही सोच रहा था, लेकिन ऐसा ही होता है, तुम्हें खुद से x और y का value assume करना होता है, तुम कुछ भी x का value रखो के y का value खुद equation देदेगा, लेकिन हाँ, इन equations में थोड़ा सोच समझ के x और y का value रखना, क्योंकि अगर तुम बिना सोचे x और plus 2y equals to 7, हमने क्या किया, हमने x का value 2 रख दिया, ठीक है, 3 into 2 plus 2y equals to 7, यहाँ पर तुम देखो के y का value क्या आएगा, पहले 3 into 2, 6 हो गया, plus 2y equals to 7, 6 उधर जाएगा, 7 से minus होगा, तो कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, 7 minus 6, 1 होता है, तो y का value कितना आ गया, 1 by 2 आ गया, मैंने 0.5, हमने x को क्या रखा, हमने x को 2 रखा था, ठीक है, तो यहाँ से तुम देख सकते हो, कि हमें equation 1 का x और y का 2 value मिल गया, और equation 2 का भी x और y का 2 value मिल गया, देखो, यहाँ पर minus नहीं, यह बस 0.5 है, अब देखो, जैसे ही हम graph में, इन सारे points को plot करेंगे, तो में intersecting lines देखन को मिल जाएगा, चलो देखते हैं कैसे, सबसे पर हम क्या plot करेंगे, 4 और 0 को, 4 क्या x है, और y 0 है, x 4 है, और y 0 है, मतलब कि यहाँ पर कुछ point आएगा, तो को pain का गए, change कर लेते हैं, red कर लेते हैं, यह वाला point हो गया, ठीक है, क्या हो गया, यह वाला point, यह वाला point हो गया, मतलब यहाँ पर कुछ point आएगा, ठीक है, x का value 1 और y का value 2, फिर यह वाला हो गया, यह वाला equation के लिए इतना भी हमें plot करना था, वह हमें plot कर दिया, अब हम इस वाल equation के लिए, यह दोनों point करते हैं, plot करते हैं, तो x का value पहला क्या है, 1 है और y का value 2 है, x का value 1 है, और y का value 2 है मतलब यह वाला point हो गया, ठीक है, तो मतलब equation 1 में भी तुम्हार वन और two point था, x का, और equation 2 में भी तुम्हार वन और two point हा, y का, तो यही वाला point हो जागा नहीं, intersecting point हो जागा, अब हमें दूसरा विपोर्ट करके देखना है, इसमें x का value 2 है, और y का value 0.5 है, मतलब x का value 2 है और y का value 0.5 यह देखो यह x axis होता है यह y axis होता है ठीक है x का value 2 यहाँ पे हुआ और y का value 0.5 मतलब 1 से हाधा हाधा मतलब कुछ यहाँ पे 2 के उपर ठीक है यह वाला जो point हो जाएगा यह हो जाएगा तमारा 2 और 0.5 क्या हो जाएगा यह तमारा 2 और 0.5 का अब देखो जब हम line को मिलाएंगे न यहाँ पर मैं ऐसी मिला दे रहा हूँ जब तुम लोग मिलाओगे scale से मिलाना यहाँ पर हम एक ऐसे line draw करेंगे इस equation के लिए हमने line draw करा किसके लिए draw करा हमने 3x plus 2y के लिए यह वाला जो line है यह किसके लिए है यह है 3x plus 2y equals to नहीं minus 7 equals to 0 इसके लिए है थोड़ा handwriting आपे खराब बन रहा है बट तुम लोग समझ नहीं कुस करो उसी तरह से जो दूसरा line हमने plot करा था इसके लिए 4x 0x 1x 2 वो line कुछ ऐसे बनेगा बनेगा तो मिलाओगे तो exact सीठा बनेगा ठीक है फिर यहाँ पर यह वालो जो point है यही तुमारे intersecting point है और यहाँ पर जो value आ रहा है न वही तुमारा answer हो जाएगा इन दोनों equation का जो तुमारा solution है वो कुछ और नहीं बलकि 1 और 2 है 1 और 2 जिसका मतलब x का value 1 है और y का value 2 है ठीक है इसी तरह से हमें graph बनाना है बहुत असान है हम और भी graph बनाके देखते हैं यह तो हमने graph बनाए intersecting lines के लिए बाकी हम parallel lines के लिए भी graph draw करेंगे और coincident line के लिए भी graph draw करेंगे ठीक है तो चलो आगे बढ़ते हैं अब देखो यहाँ पर भी 2 equation given है सबसे पहला equation यह है और दूसरा equation यह है सबसे पहले हमें क्या करना है हमें देखना है कि इस graph में किस type का lines बनेगा और वो हम कैसे देखेंगे हम compare करेंगे a1 by a2 को पहले a1 क्या है तुमारा 1 है x के आगे कुछ भी नहीं लिखावा है मतलब 1 है a2 क्या है तुमारा 2 है अब देखेंगे b1 by b2 क्या है b1 क्या है तुमारा 1 है क्योंकि y के आगे कुछ नहीं लिखावा है मतलब यहां पर 1 है और b2 क्या है 2 है अब हम देखेंगे c1 by c2 क्या है c1 by c2 क्या है क्या है c1 तुमारा 5 है और c2 क्या है तुम्हारा 10 है actually में जब इधर आएगा तो वो माइनस 5 होगा और इधर आएगा तो माइनस 10 रहेगा है ना तुम्हारा जो basic form होता है linear equation का उसमें तुम्हें यहाद होगा कैसा होता है form ऐसा form होता है e1 x plus b1 y plus c1 c1 इधर नहीं लिखा होगा होता है c1 इधर लिखा होता है तो उस तरह से अगर तुम देखोगे कहा गया तो उस तरह से यहाँ पे अगर तुम देखोगे तो यह जो 5 है उसो यहाँ रहना चाहिए और यह जो 10 यहाँ रहना चाहिए पता चल रहा है कि A1 by A2 equals to B1 by B2 equals to C1 by C2. और जब भी ऐसा होता है तो कैसा line बनता है? Coincident line बनता है, मतलब कि ऐसा line बनता है. एक line की ओपर दूसरा line बनता है, ठीक है? यह हमने कहा दिखा था? यह हमने पिछले वाले page में सीखा था, ठीक है? जो topic था. Coincident line में क्या होना चाहिए? A1 by A2, B1 by B2, C1 by C2 सब equal होना चाहिए. तो वही इस case में भी आ रहा है. अब हमें कुछ नहीं करना है, हमें X और Y का value find करना है. हम बहुत easily find कर लेंगे, हम X का value कुछ भी रख देते हैं. पहले X और Y यहाँ पर लिखेंगे, हमने X और Y यहाँ पर लिख दिया, ठीक है? अब अगर हम X का value 1 लेते हैं, तो Y का value क्या हो जाएगा? 4 हो जाएगा. और अगर हम X का value 2 लेते हैं, तो Y का value क्या होगा? यहाँ 3 हो जाएगा. बहुत obvious ही बात है, 1 plus 4, 5 होगा, फिर 2 plus 3, 5 होगा, तो हम कुछ भी यहाँ पर रखके देख लिए. तो पहला equation का तो हमार 2 value निकल गया, उसी तरह से हम इस वाल equation के लिए भी दो value देख लेते हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पर X लिखेंगे और यहाँ पर Y लिखेंगे. तो यहाँ पर Y का value 5 आ जाएगा, उसी तरह से अगर हम Y का value 0 ले ले लेते हैं, तो क्या solution आएगा, हम ले लेते हैं Y का value 0, Y को अगर हम 0 कर देंगे, तो यह हो जाएगा 2X equals to 10, कुछ नहीं, उसी तरह से तमारा X का value 5 आ जाएगा, हमने Y को यहाँ पर 0 लिया, तो तमारा X का तो इस तरह से तुम देख सकते हो, हमें दोनों lines के लिए enough points मिल चुका है, और इतने points काफी है graph draw करने के लिए, ठीक है, तो देखो, सबसे पहले हमें क्या point मिला, इस वाले line के लिए हम यहाँ पर point mark करते हैं, ठीक है, X1 है और Y4 है, X1 है और Y4 है, मतलब यह वाला point है, red paint ल तो यह वाला point है, ठीक है, 2 और 3, और पहला क्या था, 1 और 4, अब हम इसके लिए line draw करते है, ठीक है, X0 है, Y5 है, X0 मतलब इस वाले line में, Y5 मतलब यहाँ पर, ठीक है, और क्या है तमारा, Y0 है, X5 है, Y0 है, X5 है, मतलब यह वाला point, अब तुम यहाँ पर ध्यान से notice करोगे, मैंने point mark नहीं किया, इसमें क्या था, 5-0, और इसमें क्या था, 0-5, अब तुम ध्यान से देखोगे, तो जब तुम scale से line बनाओगे न, तो यह वाला जो line बनेगा, देखो, यह वाला जो line बनेगा, यह straight line बनेगा, कैसा line बनेगा, straight line बनेगा, पहला वाल equation के लिए क्या line ब कने है, वो दोनों एक दूसरे को coincident कर रहे है, मतलब एक दूसरे के ऊपर है, और यहाँ पर जो equation का solution आएगा, वो बहुत सारा आएगा, क्योंकि जब भी coincident line बनता है, तो उस case में बहुत सारा solutions आता है, तो इस तरह से यह वाला question भी complete होता है, अब हम बढ़ते हमारे अगले equation की तरफ, अब देखो हमने coincident line का graph देख लिया, हमने intersecting line का graph देख लिया, अब हम लोग parallel line का graph देखते हैं, तो देखो parallel line होने के लिए, क्या requirement चाहिए था, यह requirement चाहिए था, कि A1 by A2, B1 by B2 को equal to होना चाहिए, लेकिन C1 by C2 को equal नहीं होना चाहिए, यहाँ पर तुम्हें equation given है, ठीक है, एक equation यह है, एक equation यह है, हम A1 by A2 find करते हैं, A1 क्या है, तुम्हारा 2 है, और A2 क्या है, 2 है, तो यह 2 by 2 हो जाएगा, फिर, दूसरा क्या है, B1 by B2 find करते हैं, ठीक है, B1 क्या है, 3 है, और B2 क्या है, 3 है, अब हम लोग C1 by C2 find करते हैं, C1 तुम्हारा minus 8 है, और C2 तुम्हारा minus 12 है, अब सब को simplify कर देते हैं, 2, 2 कट जाएगा, तो यह 1 by 1 आजाएगा, 3, 3 कट जाएगा, तो यह 1 by 1 आजाएगा, अब इसको काटते हैं, यह जगा 4, 2 जाए, 4, 3 12, minus minus कर जाएगा, तो यह 2 by 3 आजाएगा, तो यहाँ पर तुम्हारा 1 आता है, 1 by 1, B1 by B2 भी 1 by 1 आ रहा है, लेकिन C1 by C2 का value 2 by 3 आ रहा है, इसका यह मतलब हुआ, कि A1 by A2, B1 by B2 के equal to है, लेकिन C1 by C2 के equal नहीं है, तो इस case में कैसा graph बनता था, parallel graph बनता था, बनता था, अंदर कैसे lines बनेंगे, parallel lines बनेंगे, parallel lines का मतलब दोनों lines एक दूसरे को कभी भी touch नहीं करेंगे, चाहे तुम कितना बड़ा भी graph लेलो, तुम square से कितना बड़ा भी line बना दो, यह दोनों lines है, यह दोनों lines आपस में नहीं मिलेंगे, इसलिए इनको parallel lines बोलते है, ठीक है, त इसका मतलब इन दोन equation का जो line बनेगा, वो parallel line बनेगा, अब जो लोग प्रूफ करके देखते हैं, प्रूफ कैसे करेंगे, सबसे पहले हम x और y का value पूट करेंगे, कुछ भी अपने मन से पूट करना है, ठीक है, एक सेकंड, उसको erase करने तो फिर हम लोग पूट करके देख पानी होगा हमारे लिए, तो minus 8 plus 8 हो जाएगा, अब अगर हम y का value 0 रख देते हैं, तो x का value क्या हो जाएगा, y का value 0 हो गया, तो 2x is equal to 8 हो गया, तो x का value आ जाएगा, 2 से divide करेंगे, तो 4 बार में, ठीक है, तो x का value 4 आ जाएगा, और अगर हम y का value 2 रख देते हैं, ठीक है, या कुछ भी रख सकते हैं, तुम अपने मन से, मैं यह आपर सोच के रख रहा हूँ, ठीक है, मैं यह आपर 2 रख ले रहा हूँ, तो y का value 2 रख लेंगे, तो क्या हो जाएगा, 2x प्लस 3 2 जा 6, y के जागा पर 2 रख दिए, इक्वस टू 8, तो x का value कितना आ जाएगा, 2x is equal 2, 6 उदर चल जाएगा, तो 8-6, तो यह हो जाएगा, 2, 2x is equal to 2, तो x का value तुमारा 1 आ जाएगा, ठीक है, उसी तरह से हम दूसरे equation के लिए भी देख लेते हैं, ठीक है, दूसरे equation के लिए मैं x और y का value find करते हैं, तभी तो हम graph draw कर पाएगे न, हम x और y का value क्यों find करते हैं ताकि हम graph में plot कर पाएगे, उसके बाद लाइन बना पाएगे, उसके लाइन बना के देखेंगे के parallel है की नहीं, of course parallel हो गई, क्योंकि यह तो formula है तुमारा, मतलब की basic concept है तुमारा, ठीक है, कि अगर ऐसा होता है तो parallel lines बनता है, अगर वैसा होता है तो coincident line बनता है, और अग को पहले simplify करके लिखते हैं, यह क्या हो जाएगा, 2x plus 3y, 12 को अधर बेज देंगे, minus 12 है तो plus 12 हो जाएगा, अब कुछ नहीं, यहाँ पे भी हम y का value 0 रख देते हैं, अगर y का value 0 रख दिये, तो यह क्या हो जाएगा, यह value 0 हो गया, तो यह हो जाएगा, 2x is equal to 12, तो x हो जा तो y का value यहाँ से आजाएगा, 3, 4s are 12, y का value आजाएगा 4, अब कुछ नहीं करना है, हमें यहाँ पे graph में plot करके देखना है कि parallel lines बनते हैं कि नहीं बनते हैं, पहला वाल equation के लिए हमें 2 point मिला है, पहले 4 0 को देखते है, x 4 है, y 0 है, x 4 है, y 0 है, मतलब यहीं पे होगा, यह ह यह वाला point हो गया है, 4 और 0, दूसरा point क्या है, 1 और 2, x 1 है और y 2 है, x 1 है और y 2 है, तो यह वाला point हो चाहेगा, x 1, y 2, ठीक है, तो हमें एक ऐसा line मिला, हम इसको जोड़ेंगे, तो हमें कुछ ऐसा line मिलेगा, ठीक है, यह line एक तम आगे तक जाएगा, तो जहां तक वन draw मत करना, यह line तेड़ा है, तुम लोग जब भी examination में draw करोगे, हमें सा scale से draw करना, ठीक है, मैं हाथ से draw कर रहा हूँ, उसलिए तेड़ा हो जा रहा है, अब देखो, इस equation के लिए तुमने line draw कर लिया, अब इस equation के लिए draw करते है, तुम्हारा x 6 है और y 0 है, x 6 है, और y 0 है, x y 4 है, यहाँ पर आएगा, ठीक है, तब यह line बनेगा, पहली बात देखो, मैंने पहले वाले जो line बना है, वो straight नहीं है, इसले थोड़ा दिक्कत हो रहा है, इसको इक्दम straight बनाना है, यह कुछ ऐसे बनेगा, और यह वाला line, यह वाला line इसके parallel जाएगा, ठीक है, अब क्य a1, a2, b1, b2 को compare करके देखना है कि कैसा line बनेगा, उसके बाद तुम्हें graph draw कर देना है, और graph draw करना बहुत असान होता है, पहले x और y का दो-दो value find करो, दोनों equation के लिए, और बस तुम्हारा graph बन गया, ठीक है, बहुत simple होता है, बस तुम्हें पता होना चाहिए, और कर लोगे, एक-दो बार बहुत सारे questions को solve कर लोगे, तुम्हारा हो जागा ये chapter, ये chapter बहुत असान है, ठीक है, अब हमने graphical method को सीख लिया, लोग आगे चलके exercise 3.1 को solve करेंगे, तो देखो हमने graphical method को बहुत ही अच्छे से समझ लिया, और हमें ये भी समझ में आ गया, कि हम कै कैसे graphical method का use करके, कोई भी linear equation को solve कर सकते हैं, और हमने ये भी सिखा, कि हम कैसे x और y का value निकाल कर, उसे graph में plot कर सकते हैं, और ये पता लगा सकते हैं, कि जो line बनेगा न, वो parallel बनेगा, या intersecting बनेगा, या फिर coincidence line बनेगा, अब हम लोग exercise 3.1 को solve करेंगे, क्योंकि इतना सब कुछ सीखने के बाद, हम easily इस exercise को solve करी सकते हैं, तो चलो मेरे साथ में तुम लोग इस exercise को solve करते जाना, बहुत मजा आएगा, अब देखो question number 1, बहुत ही simple सा question है, इसमें क्या करना है, कुछ word problems given है, इसे solve करके, तुमें एक linear equation को find करना है, और उसके बाद उस linear equation का solution है उसे त step by step करते हैं, बहुत असान सा question है, समझ में आ जाएगा, तो देखो question number 1 क्या है, 10 students of class 10 took part in a mathematics quiz, if the number of girls is 4 more than the number of boys, find the number of boys and girls who took part in the math quiz, सबते पहले हम boys को X let कर लेते हैं, और girls को Y let कर लेते हैं, बहुत असान हो जाएगा, देखते जाओ, हम लोग क्या करेंगे, let the number of boys of boys be X, और girls को क्या कर लेंगे, Y ले लेंगे, ठीक है, let the number of girls be Y, तो total students जो mathematics quiz में पार्ट लिये थे, वो कितने थे, 10 थे, तो X plus Y क्या हो जाएगा, X plus Y, तुम्हारा 10 हो जाएगा, और हम ही क्या पता है, the number of girls is 4 more than the number of boys, तो अगर girls Y है, तो ये girls Y है, वो लड़कों से कितना जाता है, 4 जाता है, तो क्या हो जाएगा, X plus 4, हो जाएगा न, Y is equal to X plus 4, क्योंकि ये लड़की है, Y तो लड़की है न, तो लड़के कितने हो जाएगे, X plus 4, वो जितना है, उनसे 4 जादा, ये तो बहुत basic सा बच्चों वाला word problem है, तो हम क्या करेंगे, दोनों equation का, X और Y का कुछ values find कर लेंगे, जैसा हम करते थे, ठीक है, दोनों equation का, ये इस equation के लिए है, और ये इस equation के लिए है, ठीक है, तो देखो, पहले वाले equation में, X plus Y is equal to 10 है, तो अगर हम X को 5 लेंगे, ठीक है, X को 5 लेते है, तो Y कितना हो जाएगा, 6 लेते हैं, अगर हम X को 6 लेते हैं, यहाँ पे, तो Y कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, 6 plus 4, 10 होता है, है ना, उसी तरह से दूसरे equation के लिए, अगर हम यहाँ पे X को 0 ले लेते हैं, तो Y कितना हो जाएगा, अगर यहाँ पे X को 0 ले लेंगे, तो इधर बस 4 बचेगा, तो y4 हो जाएगा ठीक है तो अगर हम x को 0 लेते हैं तो y4 हो जाएगा और अगर x को 2 लेते हैं x को 2 लेते हैं तो y कितना हो जाएगा x को 2 लिए तो 4 plus 2 6 हो जाएगा y6 हो जाएगा है ना x को 2 लिए तो y तुम्हारा 6 हो गया बहुत easily, बहुत धीरे-धीरे मैंने तुम्हे solve करके दिखाया है कि कैसे हम दो values को find करते हैं और मैंने तुम्हें ये भी बताया कि कैसे हम equation को find करते हैं सबसे पहले हमने क्या किया इस word problem से हमने 2 equation को find किया ठीक है, यहाँ पर तुम देख सकते हो उसके बाद उसके x और y के value को find किया अब हम बें कुछ भी नहीं करना है इन values को graphically plot कर देना है ठीक है, अगले page में हम graphically plot कर देते हैं देखो, यहाँ पर तुम्हें graph given है ठीक है, ध्यान से देख लो, कुछ नहीं करना है हम पीछे वाले page में जाएंगे सबसे पहला equation में x और y का दो-दो value आया है ठीक है, सबसे पहला value किया है x का 5 और y का 5 क्या है, x का 5 और y का 5 x का 5 यहाँ पे हुआ और y का 5 यहाँ पे हुआ ठीक है, x का 5 यहाँ यहाँ पे, y का 5 यहाँ यहाँ पे X का 6 यहाँ पे हुआ और Y का 4 यहाँ पे हुआ यह कुछ यहाँ पे बनेगा, ठीक है X का 6 और Y का 4 यह point यहाँ पे है और फिर उसी तरह से हम दूसरा equation का, पहले इसका एक straight line बना लेते हैं, ठीक है, हम कुछ ऐसे straight line बनाते है देखो, तुम लोग exam में scales उसी तरह से दूसरे equation के लिए हम plot करते है X का 0 और Y का 4 X का 0, मतलब यहाँ पे Y का 4, मतलब यहाँ पे 0 और 4 यह वाला point पे होगा, ठीक है 0 और 4 अरे यार, यह point गायब क्यों हो जा रहा है ठीक है, अब ठीक है, देख रहा होगा और फिर दूसरा point है तो अब हम क्या करेंगे, अब हम जल्दी से line plot करते है यह बार बार dot series हो जा रहे अब इन दोनों का जब हम line draw करेंगे इन दोनों point से, तो यह कुछ ऐसा जाएगा ठीक है, यह थोड़ा line straight नहीं हुआ है यह यहाँ पे होगा, ठीक है तो यहाँ पे तुम देख पा रहे होगे कि एक जगह पे, यह दोनों lines intersect कर रहे है, जब तुम दोग scale से properly draw करोगे ना, तो वो point कुछ यहाँ पे आएगा, ठीक है, यह वाला point पे यह दोनों मिलेंगे, और यह वाला जो point होगा यह क्या होगा, x का 3 और y का 7 क्या होगा, x का 3 और y का 7 यह वाला point अगर तुम find करोगे तो यह हो जागा तुमारा x का 3 और y का 7 तो यह बना जो point, जिस point पे दोनों line intersect कर रहे है ना, यही हो जाएगा तुमारा solution उस linear equation का समझ में आ गया और तुम्हें यह तो पता ही होगा कि intersecting line का हमेशा सिर्फ one solution होता है coincident line का many solutions होता है और parallel lines का कोई भी solution नहीं होता है यह मैंने तुम्हें already पीछे बता रहा है तो तुम देख सकते हुए एक intersecting line है मतलब दो intersecting point है तो इस point पे जो value आएगा ना वो तुमारा linear equation का solution हो जाएगा so basically तुमारे first question का solution है ना, वो है 3 और 7 x का 3 और y का 7 यह तुमारा solution है I hope so, तुम्हें समझ में आ गया होगा हमने क्या किया, पहले word problem को solve किया जैसी हम word problem को solve करेंगे, हमें 2 equations में लेगा हम उन 2 equations से x और y का value find कर लेंगे x और y का value find करने के बाद हम क्या करेंगे, उसे graph पे plot करेंगे उसके बाद straight line घीच देंगे उसके बाद जिस line में वो intersect करेंगे या जो भी, जैसे भी line से हो सकता है वो coincidence line हो सकता है, पहले line सो तो उससे हम पता कर लेंगे कि कैसा solution आ रहा है एक solution आ रहा है, many solutions आ रहा है या कोई solution नहीं आ रहा है, यहाँ पर एक solution आ रहा था वो कहाता 3 और 7 अब जिस तरसे हमने question number 1 को solve कर रहा है उसी तरसे हम question number 2 को भी solve कर सकते हैं कुछ नहीं करना है, पहले question पढ़ लेते क्या है 5 pencils and 7 pens cost together 50 whereas 7 pencils and 5 pens cost together 46 find the cost of 1 pencil and that of 1 pen हमें pencil और pen का cost find करना है हमें कुछ नहीं करना है starting में हम लेनेंगे let the cost of pencil is equal to x let the cost of pen is equal to y हमें क्या करना है, pencil को x लेना है और pen को y लेना है ऐसी तुम लिख लेना let the cost of pencil be x ठीक है, उसी तरह से let the cost of pen y pen be y अब बहुत easily solve हो जाएगा क्या बोल रहा है, 5 pencils और 7 pens का cost कितना है? 50 है मतलब कि 7 x 7 x बोल रहा हूं sorry 5 x हमें क्या बोल रहा है? ध्यान से देखो हमें क्या बोल रहा है? 5 pencil 5 pencil मतलब 5 x ठीक है? 5 x प्लस, कितने pens है? 7 pens है हमने pens को क्या लेट किया है? y लेट किया है तो हम क्या लिख देंगे? 7 y तो 5x प्लस 7y कितना है 50 है, है ना उसी तरह से 7 pencil और 5 pencil का क्यादा हम है 46 है, मतलब कि 7x प्लस 5y equals to 40 हमें 2 equation मिल गया यह equation हमने खुद से नहीं बनाया है यह equation तुमारे question में ही given था हमने क्या कि आप pencil को x ले लिया, pen को y ले लिया बनिया तुमारे 2 equation, अब हमें कुछ नहीं करना है x और y का solution find करना है मतलब values find करना है, पहले equation के लिए हम find करेंगे box बनाते हैं, फिर हम दूसरे equation के लिए find करेंगे दूसरे equation का भी box बना देते हैं I hope so दिख रहा होगा, ठीक है x, y, x, y पहले वाल equation के लिए देखो अगर हम x का value, चलो 3 ले ले लेते हैं ठीक है, यहाँ पर 50 है, तो अगर हम यहाँ पर x का value 3 ले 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 लेते हैं तो y का value कितना हो जाएगा, देखो x का value हमने क्या लिए, 3, तो 5, 3 सा 15 हो जाएगा फिर तुमारा 7y equals to 50 ठीक है, तो 7y को इधर ही रखेंगे 50 से 50, यह जो 5, 3 सा 15 ने उधर चला जाएगा 50 से माइनस हो जाएगा, तो कितना बजाएगा, 35 बचेगा अब y इधर रह जाएगा, 7 नीचे चला जाएगा divide में, 7 का value में 35 कितना बार में आता है, 5 बार में आता है तो y का value कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा यह से तुम खुद भी रखके try कर सकते हो, ठीक है कुछ भी value रख सकते हो, ठीक है, कुछ भी value रख सकते हो, ठीक है क्योंकि अगर हम यहाँ पे कुछ भी unsrent रख देते है, ठीक है तुम भी ऐसी थोड़ा सोच समझ के हाँ पे value रखना वैसे कुछ भी value रखोंगे, तुमारा value, मतलब answer सही आएगा तुमारा point में भी आएगा, तुम उसको भी plot कर सकते हो, ग्राफ में लेकिन कोसिस करना, easy value आए easy value आएगा, जैसे 5 और 3 easily plot कर पाओ के graph में, अभी यहीं पर point में आला था थोड़ दिक्कत होता I hope सब कुछ-कुछ लोगों को मेरा बात समझ में आ रहा होगा खेर, दूसरा value भी रखके देखते है अगर हम यहाँ पे y को 0 कर देते हैं plus y का value 0 रख दिये तो 7 into 0 equals to 50 अब यह तो यह वालब आट तो 0 हो गया तो 5x is equal to 50 आ गया है ना, अब x का value कितना हो जाएगा 50 by 5, कितना बार में कटेगा 5 10 जा 50, तो x का value कितना है, 10 आया ना, वही बोल रहा था तो हमने first equation का find कर लिया अब second equation में क्या agreement है, 7x plus 5y is equal to 40 नहीं है 46 है, ठीक है, तो यह 46 हो जाएगा तो देखो, अगर हम x का value 3 रखते हैं ठीक है, x का value क्या रखते है 3, तो y का value कितना आ जाएगा पहले बात तो यह 21 हो जाएगा 21 हो जाएगा, 21 उदर जाएगा 46 से करें, 21 minus करेंगे तो वो 25 हो जाएगा, 5 cutable में 25 कितना बार में आता है, 5 बार में आता है तो y का value 5 हो जाएगा, तुमनों solve करके देख लो, y आएगा, उसी तरह से हम कुछ और value रखके देखते हैं, अगर हम x का value 8 रख देते हैं, ठीक है, 8 तो यह क्या हो जाएगा, 7, 8 जा 56 56 हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, minus 10 ठीक है, क्या हो जाएगा, minus 10 रुको, solve कर किदर दिखाता हूँ अगर हमने x का value क्या रख दिया, 8 7 into 8 हो जाएगा, plus 5y equals to 46 यह होगा ना, हमने क्या रख दिया, x के जगा प 8 अब यह जो, 7, 8 जा 56 होता है plus 5y equals to 46 यह 56 उदर जाएगा, तो minus में हो जाएगा तो 5y is equal to 46 minus 56 तो यह क्या हो जाएगा, minus 10 है ना, minus 10 हो जाएगा 5y is equal to minus 10, अब y equals to क्या हो जाएगा, minus 10 by 5 यह क्या हो जाएगा, value क्या आजाएगा 5 to the 10, यह minus में है तो minus 2, तो x का value क्या आ गया, sorry, यह y का value क्या आ गया, y का value आ गया, minus 2, हमने easily points को find out कर दिया, तुम भी थोड़ा सा दिमाग लगा होगे, बहुत ही असानी से points को find out कर सकते हो, अब हमें क्या करना है, इन points को graphically plot कर देना है, तो अगले page में हम जल्दी से इने graph graφically plot कर देते है, तो देखो हमारा क्या-क वैल्यू से था, हमारा value क्या-क था, x का value 3 और y का value 5, तुम यहाँ पे देख पर आ रहे होगे, दोनों equation के लिए x का value 3 और y का value 5 है इस equation में भी है ये वाला इस equation के लिए बनाये थे ये वाला इस equation के लिए बनाये थे तो दोनों equation में x का value 3 और y का value 5 आ रहा है इससे हमें ये पता चलता है कि यही वाला जो point है ये तुमारे intersecting point होगा तो तुम लोग easily इसका answer लिख सकते हो कि 3 और 5 होगा लेकिन फिर भी हमें graphically draw करना है क्योंकि तुमारे question में बोला है और exam में भी तुमा draw करना ही पड़ेगा पहला क्या था x का value 3 और y का value 5 मतलब ये point कुछ यहाँ पे आएगा ठीक है colors select करने तो red x का value 3 और y का value 5 यह वाला point यहाँ पे आएगा ठीक है 3 और 5 यह बार बार mid क्यों जा रहा है समझ नहीं आ रहा है बट ये point कुछ यहीं पे आएगा दूसरा point क्या है दूसरा point है तुमारा 10 और 0 x का value 10 यहाँ पे minus 10 क्यों लिखा हुआ है यहाँ पे बस 10 होगा x का value 10 और y का value 0 मतलब यह वाला point कुछ यहाँ पे आएगा 10 और 0 और क्या given है दूसरा वाला में intersecting point मतलब x का value 3 और y का value 5 given है यह तुमारा intersecting point रहागा यही पे तुमारा दूसरा भी बन जाएगा और एक point यह given है पहले तो हम first one equation के लिए line draw करते है यह line कुछ ऐसे जाएगा I know straight नहीं होगा of course straight नहीं होगा क्योंकि मैं scale से draw नहीं कर रहा हूँ और दूसरा value है तुमारा दूसरा वाला equation के लिए 3 और 5 एक point है और दूसरा point है 8 और minus 2 क्या है 8 और minus 2 x का value 8 और y का value minus 2 तो यह कुछ यहाँ भी हो जाएगा ठीक है यह है x का value 8 और यह है y का value minus 2 तो एक line कुछ ऐसे draw होगा तो यह तुमारा intersecting point हो जाएगा 8 और minus 2 तो इस तरह से तुमारा कोई grab बनेगा बहुती बुरा grab बना है मुझसे बढ़ तुम लोग जो scale से draw करोगे तो एकदम proper graph बनेगा ठीक है easily तुम लोग plot कर भाऊगे तो यह था तुमारा question number 1 अब हम बढ़ते हैं हमारे question number 2 की तरफ अब देखो question number 2 बहुती असा question है तुम्हें क्या करना है ratios को compare करना है A1 by A2, B1 by B2, C1 by C2 और यह बताना है कि जो line है वो intersecting है कि parallel है कि coincidence है हमने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है एकदम तुम लोगो concept clear होगा तो हम बहुत easily से solve कर पाएंगे A1 by A2, पहले देखेंगे क्या है A1 क्या है तुमारा 5 है और A2 क्या है तुमारा 7 है फिर हम देखेंगे B1 by B2 क्या है B1 by B2 B1 क्या है minus 4 B2 क्या है 6 पहरे इसको simpler form में करेंगे 2-4, 2-3, 6 यह हो जागा minus 2 by 3 है ना minus 2 by 3 अब कहीं से भी A1 by A2 B1 by B2 equal है नहीं है 5 by 7 और minus 2 by 3 कहा से equal हो सकता है नहीं है तो यह क्या हो जागा intersecting line बनेगा इसका हम बोल देंगे कि A1 by A2 is not equal to B1 by B2 इसलिए इसका जो line बनेगा line will be intersecting है ना तो इस तरह से मारा question number 1 solve होता है उसी तरह से question number 2 को solve कर लेंगे कुछ नहीं फिर से A1 by A2 करेंगे क्या आएगा तुमारा 9 by 18 जो की हो जाएगा 9 by 9, 9 to the 18 1 by 2 फिर हम B1 by B2 compare करेंगे B1 क्या है 3 और B2 क्या है 6 प्लस प्लस है हाँ तो 3 by 3, 3 to the 6 अरे ये भी equal आ गया अब तुम लोग देख रहे हो कि A1 by A2 और B1 by B2 equal आ गया तो हमको C1 by C2 भी देखना पड़ेगा जहां तुम लोग देख लो कि A1 by A2 और B1 by B2 equal नहीं आया है तो खेल वहीं पर खाता वो intersecting बनेगा लेकिन जहां पर A1 by A2 और B1 by B2 equal आ गया तो तो तुमको C1 by C2 find करना पड़ेगा यह जानने के लिए कि line parallel बनेगा यह coincidence बनेगा क्योंकि अगर C1 by C2 भी equal हो गया यह तीनों के तो जो line होगा वो coincident बनेगा लेकिन अगर equal नहीं होगा तो line है वो parallel बनेगा समझ में आ गया तो C1 क्या है? C1 है तुमारा 12 और C2 क्या है? 24 है ऐसे देख के पदा चल रहा है कि equal है 121 जा 12, 122 जा 24 1 by 2 हो गया तो इस तरह से तुम देख के बता पा रहे होगे कि यह वाल जो तुमारा question number 2 है इसका जो line बनेगा, क्या बनेगा? line will be coincident ठीक है उसी तरह से हम question number 3 को solve कर लेंगे a1 by a2 find करेंगे सबसे पहले a1 by a2 find करेंगे सबसे पहले a1 by a2 find करेंगे सबसे पहले a1 by a2 क्या आएगा? 6 by 2 यह कटेगा 2 3 the 6 इसका value 3 आ गया फिर b1 by b2 करेंगे minus 3 by minus 1 minus minus cancel होके plus हो जाएगा तो यह भी तुमारा 3 आ जाएगा 3 by 1 तो 3 होता है ना अब तुम देख पा रहे होगे a1 by a2 और b1 by b2 equal हो गया तो हम c1 by c2 find करेंगे यह जानने के लिए कि line panel बनेगा यह coincidence बनेगा यह coincidence जो भी बोलो तो तुमारा c1 by a2 10 और c2 by a9 यह कहीं से भी नहीं कटेगा तो तुम देख पा रहे होगे c1 by c2 जो है वो अलग है a1 by a2 और b1 by b2 से इसका मतलब कि जो तुमारा equation हो गया क्या हुआ a1 by a2 equals to b1 by b2 is not equals to c1 by c2 तो इसलिए इसका line बनेगा वो क्या बनेगा line parallel line will be parallel ठीक है इस तरह से तुमारा question question number 2 का तीनो question solve होता है अब बढ़ते हैं हमारे अगले question की तरफ अब देखो question number 3 भी बिल्कुल question number 2 की तरह है कुछ भी different नहीं है तुम लोग confuse मत होना यहाँ पे भी हमें ratios को compare करना है a1 by a2 b1 by b2 और c1 by c2 और हमें यह find करना है कि जो linear equation है वो consistent बनेगा यह inconsistent बनेगा अब देखो इस चीज़ को अपने दिमाग में घुसालो कि कोई भी linear equation तभी inconsistent बनेगा जब उसका जो lines draw होगा ना वो parallel होगा graphically ठीक है जब उसका lines parallelly graphically draw होगा और consistent तभी होगा कोई भी linear equation जब उसका जो lines form होगा वो या तो consistent तभी होगा जब उसके जो lines form होगे वो intersecting हो या coincident हो और वो inconsistent तभी होगे जब उनका जो line draw हो वो parallel हो इसी तरह से अब हम बहुत असानी से question को solve कर लेंगे ठीक है even by a2 find करते है सबसे पहला वाला question का even 3 है a2 2 है even क्या है 3 है और a2 2 है अब b1 by b2 देखते है b1 क्या है b1 तुम्हारा 2 है और b2 क्या है minus 3 है 2 और minus 3 कहीं से भी तभी even by a2 and the same देख रहे 3 by 2 or 2 by minus3 कहीं से same हो सकता है obvious हा बात है इसका मतलब हमें क्या पता चला हमें पता चला कि e1 by a2 is not equals to b1 by b2 इस से हमें पताचला कि intersecting line draw होगा क्या line draw होगा intersecting होगा line draw और हमें क्या पता चला और हमें पता चला कि अगर intersecting line draw होगा इसका मतलब जो equation होगा consistent होगा equation क्या होगा consistent होगा है की नहीं हमने easily question number 1 को solve कर लिया हमने कुछ नहीं किया हमने a1 by a2, b1 by b2 को compare किया हमने देखा कि दोनों एकवल नहीं आ रहे है इसका मतलब line जो draw होगा वो क्या होगा वो intersecting line draw होगा अब जैसी हमें पता चला कि line जो draw होगा वो intersecting होगा इसका मतलब कि जो linear equation होगा वो consistent होगा क्योंकि consistent में ही intersecting और coincident line draw होगता है ठीक है अगर a1 by a2 b1 by b2 equal होता और c1 by c2 को equal नहीं होता तब parallel line draw होता और जैसी parallel line draw होता इसका मतलब जो linear equation बनता वो inconsistent बनता लेकिन इस case में यहाँ पर ऐसा नहीं होगा इसी तरह से हम question number 2 को भी solve कर लेंगे बहुत मज़ा आएगा ध्यान से देखना question number 2 में हम a1 by a2 को b1 by b2 से compare करेंगे सबसे पहले a1 by a2 क्या है a1 तुमार 2 है a2 4 है तो यह हो जाएगा तुम्हारा 1 by 2 है ना फिर हम b1 by b2 देख लेते हैं b1 क्या है तुम्हारा minus 3 और b2 minus 6 minus 3 और minus 6 कुछ नहीं करेंगे हम काट देंगे 3 1 जा 3 3 2 जा 6 minus minus plus हो जाएगा ठीक है तो इसका भी तुम्हारा value 1 by 2 आया अब हमने देख लिया कि a1 by a2 और b1 by b2 तो equal आ रहा है अब हम लोगो c1 by c2 देखना पड़ेगा अगर equal नहीं आता तो खुछ नहीं देखना पड़ता सीधा intersecting line रह हो जाता लेकिन जैसे ही a1 by a2 और b1 by b2 equal आ गया इसका मतलब हमें चेक करना पड़ेगा कि c1 by c2 क्या आएगा तब तुम बता पाएंगे कि line coincident होगा या फिर parallel होगा ठीक है तो जल्दी से हम c1 by c2 देखते हैं क्या है c1 क्या है c1 क्या है तुम्हारा c1 8 है और c2 9 है मतलब जो lines draw होगा वो क्या होगा parallel होगा है की नहीं parallel lines draw होगा और जो equation होगा वो क्या होगा inconsistent होगा equation क्या होगा inconsistent तो इस तरह हमने question number 2 को भी solve कर लिया ध्यान से देख लो इसी तरह से question number 3 को भी देख लेते है ठीक है ऐसे तुम्हों solve करी लोगे लेकिन हम खुद से भी एक बार solve करके देख लेते हैं अब a1 by a2 पहले हम देखेंगे a1 क्या है तुम्हारा 3 by 2 है डरना नहीं है ठीक है बिल्कुल नहीं डरना है 3 by 2 है अब देखो a2 क्या है तुम्हारा 9 है इससे divide हो जाएगा 9 कुछ नहीं है तो 1 है ठीक है इसको पहले हम solve करके देखते हैं तो यह क्या हो जागा तुम्हारा 3 by 2 1 उपर चला जाएगा 9 नीचे अल जाएगा यह हो जागा 3 1 जा 3 यह हो जागा 3 3 जा 9 तो यह तुम्हारा क्या value आ जाएगा यह आ जाएगा तुम्हारा 1 by 6 3 2 जा 6 उसी तरह से हम b1 by b2 देख लेते हैं ठीक है हम क्या देख लेंगे b1 by b2 b1 क्या है तुम्हारा 5 by 3 है 5 by 3 है अब इसको इससे हम divide करेंगे minus 10 को कुछ नहीं है तो क्या है 1 है यह क्या हो जाएगा यह हो जागा तुम्हारा 5 by 3 वन उपर आ जाएगा मैनस 10 नीचे आ जाएगा यह हो जाएगा 5 by 2 जाएगा यह OSCASTIन है तो इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब यह हो जाएगा कि A1 by A2 is not इसका मतर्ब जो लाइन बनेगा, वो क्या होगा? इंटरसेक्टिंग बनेगा और जो एक्वेशन होगा, वो क्या होगा? वो कंसिस्टेंट होगा ठेक है? तो इस तरह से तुमारा question number 3 भी solve होता है इसी तरह से बाकी के दो questions को भी solve कर सकते हो सेम फॉर्मेट यूज होगा बस अगर मैं बनाते जाओंगा तो बस वीडियो लंबा होगा और कुछ नहीं होने वाला है बहुत इसली तुम लोग सॉल्व कर पाऊगे सेम कॉंसेट के साथ अब तक तो तो तुम्हें सेम कॉंसेट्स होनना अंगे होगा हम बढ़ते हैं कुछ नमबर 4 की तरफ कुछ नमबर 4 में भी सेम चीज बोल रहा है तो मैं कंसिस्टेंट और इंकंसिस्टेंट फाइंड करना है जिस तरह से मैंने पिछला तीन कुछन सॉल्व कर रहा था ना उसी तरह से तुम्हें ये भी सॉल्व करना है compare करना A1 by A2, B1 by B2, C1 by C2 तुम्हें easily समझ में आ जाएगा कि कौन सा line draw होगा तो तुम लोग खुद से solve करो और मुझे comment section में question number 4 का answer लिख कर बताओ हम लोग आगे बढ़ते हैं question number 5 की तरह अब देखो question number 5 what problem वोला question है question number 1 की तरह है बहुत असान सा है half the perimeter of rectangular garden whose length is 4 meter more than its width is 36 meter find the dimension of the garden सबसे पहले हम लोग length और width को x और y लेट कर लेते हैं चीक है let L-E-N-G-T-H length of the garden the x और उसी तरह से हम कर लेंगे let W-I-D-D-H width of the यह लिखने वाला काम बहुत boring लगता है but exam में तुमें लिखना पड़ेगा अगर properly लिखोगे नहीं तो proper marks नहीं मिलेगा ठीक है तो हमने x और y लेट कर लिया length को और width को अब देखो हमें क्या दिया गया है हमें दिया गया है half the perimeter of rectangular garden सबसे पहले rectangular चीज का perimeter क्या होता है 2 into length plus breadth तुम्हें बच्पन से पता होगा क्या होता है 2 into length plus breadth क्या होता है कोई भी चीज का rectangular चीज का perimeter हम पहले लिख देते है perimeter of rectangular garden क्या होता है 2 into length plus breadth ठीक है तो हमने length को x लिया है और breadth को y लिया है तो यह हो जागा 2 into x plus y अब देखो यहां पर क्या लिखा गया है half the perimeter half the perimeter half the perimeter मतला half क्या होता है 1 by 2 into perimeter क्या है तुमारा 2 into x plus y क्या है तुमारा perimeter 36 meter है equals to 36 meter ठीक है अब देखो यहां पर 2 to cut जाएगा इसका मतलब क्या हुआ x plus y is equal to 36 यह तुमारा पहला equation निकाल गया कैसे निकला समझ में आ गया proper तुमारे equation में ही given half the perimeter of rectangular garden कितना है 36 meter है तो मैंने क्या किया half the perimeter of rectangular garden कर दिया half कर दिया perimeter of rectangular garden तो यह तुमारा x plus y is equal to 36 meter value आ गया ठीक है दूसरा में कह दिया गया whose length is 4 meter more than this width मतलब जो length है length क्या है तुमारा x वो क्या है width से 4 meter जादा है तो यह तुमारा दूसरे equation आ गया width क्या था उससे कितना है 4 meter जादा है तो यहां से तुमारा पहला equation के लिए find करते हैं बहुत असान सा question है ठीक है अराम से solve करोगे सारा question solve हो जाएगा तुमारा 10th level पे बहुत easy questions आते हैं बस तुमारा concept clear होना चाहिए सारे questions बन जाएगे सबसे पहला question के लिए x plus y is equal to 36 अगर हम x को 0 लेते हैं तो y कितना हो जागा 36 हो जाएगा common sense की बात x को 0 लिए तो y is equal to 36 आ गया ना normal सा बात है उसी तरह से अगर हम x को 18 ले लेते हैं चलो 18 ले लेते हैं तो y कितना आ जागा 18 आ जाएगा 18 36 होता है ना तो हमने अगर x को 18 लिया तो y भी 18 हो जाएगा उसी तरह से equation number 2 के लिए हम x और y का value find कर लेते हैं अगर हम y को 0 रख देते हैं अगर हम यहां पे 0 रख देंगे तो x is equal to 4 आ जाएगा ना y को हमने 0 रखा तो x is equal to 4 आ जाएगा ध्यान से देखो यार x y को हमने क्या क्या 0 कर दिया तो x is equal to 4 आ गया अगर हम y के जगहाँ पे कुछ भी रख देंगे 2 रख देंगे तो 67 पर 4 रख देंगे था इसका new 6 आ जाएगा 4 रख देंगे देते चलो 2 रख देते था अब देखो यहां पर question वहाली असा नहीं हमने बहुत easily इसका x or y का आप इसके लिए जो तुम्हें heights थाप बनाना पड़े गाणियुआ दि मांग लगा सकते हो तुम्हें चार चाराइंआ खोड़ सकते हूं तुम्हें यहां पर जैसें यहां पर लेंग़ 100 is जengके सबस्क्राइब और सब्सक्राइब दो इसली तुम्हें प्लाट किर पाओगे अब देखो यहां पर देंज से प्लाट हो नहीं पा रहे हैं तुम्हें प्लाट करोगे तो असानी से yn्टरसेक्टिंग पॉइंट मिल जाएगा थिक है वह इंटरसेक्टिंग पॉइंट होगा 20 और 16 मतलब x का value तुम्हारा आएगा 20 और y का value आएगा 16 x क्या था तुम्हारा length था और y क्या था तुम्हारा width था तुम्हों solve करके देख ले न प्लॉट करके देख ले न अभी मैं नहीं कर रहा हूं बहुत easy है intersecting line बनने का तुम्हारा case क्या होता है situation क्या होता है यह होता है यह होता है न पहरा linear equation क्या दिया है तुम्हें 2x plus 3y minus 8 equals to 0 अब हमें कोई दूसरा linear equation बनाना है जिसमें a1 by a2 or b1 by b2 equal कर नहीं होना चाहिए तो हम कुछ भी लिख देदे हैं हम लिख देते हैं 3x plus 2y minus 2 equals to 0 अब हमने कच भी लिख दिया है हमने पस ये सोच के लिखा ए कि a1 by a2 or b1 by b2 कर नहीं होना चाहिए नहीं होगा एकमल देख लो a1 by a2 टू बाइट री और बीटू क्या यह तुम्हारा हमने कुछ भी सोचके लिख लिख दे तुम कुछ भी ट्रॉकर सकते हो जब रही नहीं ही लिखना है तुम अपने मैं से कोई भी क्वेशन रहा कर सकते हो बस एवन भाइट व्यूर्ण भाइट विटू कलने होने चाहिए बि पहले बाइवाले क्वेशन के लिए जॉल्व कर दिया और दूसरा लिंएर कुवेशन कर दिया यह तुमारा अंसर ठीक है तुम कुछ भी ट्रॉ कर सकते हो अपने मंचे कोई भी एकॵेशन लिख सकते हो ठीक है सोच चमच करिक ना बस फिर तुमारे क्या सिटूएशन है त प्री यह क्लिए होना चाहिए है पैरल आइस ड्रॉन नी करना है तो मैं लिनेेर इक्वेशन फइंड करना है जिसका पैरललाइस ड्रॉ तो इसका सिच्वेशन ओनना चाहिए A1 by A2 equal to B1 by B2 not equals to C1 by C2 ऐका अब इक्वाल करने लिए बहुत इसले हम लो कर सकते हैं एवन भाई टू बीवन भाई बीटू इक्वेल करना है सबसे पहले हम अपना नॉर्मल वाले एक्वेशन लिख देते हैं 2x प्लस 3 अरे यार ये क्या हो रहा है 2x प्लस 3y-8 एक्वस्टो 0 अहां हम क्या करेंगे 2 से मल्टिप्लाइ कर देंगे तो यह हो जाएगा 4x प्लस 6y c1 by c2 नहीं होना चाहिए तो हम यहां पर 2x से मल्टिप्लाइ नहीं करेंगे यहां पर कुछ भी लिख देंगे जैसे हम लिख देंगे माइनस 2 चला ठीक है एक्वस्टो 0 तो यहां पर तुम देख पा रहे होगे a1 by a2 क्या है तुम्हारा 2 by 4 क्या होता है तुम्हार वही हो जाएगा 3 by 6 है क्या हो जाएगा 1 by 2 3 जा 3 जा 6 ठीक है तुम a1 by a2 b1 by b2 क्यों आगे हमने कुछ नहीं क्या 2 से मल्टिप्लाइ कर दिया लेकिन c को 2 से मल्टिप्लाइ इसने नहीं क्या क्योंकि c1 by c2 क्यों नहीं होना चाहिए सब्सक्राइब कर दो इसके सारे इलिमेट्स को 2 से मल्टिप्लाइ कर दो एक तुमारा निकल जाएगा 3 से मल्टिप्लाइ कर दो सबसे इस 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 तो मैं टू से मल्टिप्लाइ कर दे रहा हुँ ठीक है सबसे पहले इस इक्वेशन को लिखते है यह तुमारे क्या है 2x plus 3y minus 8 equals to 0 हम क्या करेंगे 2 से मल्टिप्लाइ कर देंगे यह जाएगा 4x plus 6y minus 16 equals to 0 अब तुम जब मैं करके दिखा देता हूं देखना a1 by a2 क्या है तुमारा टू बाइ 4 टू बंजा टू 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 है ना सबका वैल्यू 1 बाइ 2 आएगा करके देख लो बीवन बैवी टू टू क्या होगा 3 by 6 3 बंजा 3 3 2 06 1 by 2 वैसी सीखा भी करके देख लो तो इससे हमने क्या पता करा हमने कुछ पता नहीं करा हमने आंसर वाले के लिए और यह वाला तुह्मारा तीसरे वाले के लिए है यह फेला को गया है सबसे पहले पहला संटेश समझेंगे वरना कुछ समझ में नहीं आएगा ठीक है, हमिए क्या करना है, ग्राफड रोग करना है, इन दोन aquatic equation के लिए, सबसे पहले मैं X और Y का value find कर लेंगे, सबसे पहले, X- Y इसको simplify करते हैं, तो क्या हो जागा तुमारा Y उदर चला जाएगा, तो य तुमारा पहला equation है, कुछ मैंने नहीं किया, मैंने बस Y को जीरो की उदर बेज दिया, बाकि सब कुछ सेम है, ठीक है, तो यह तुमारा पहला equation है, दूसरे equation क्या है तुमारा 3x plus 2y minus 12 equals to 0 कुछ नहीं करूंगा 12 को उधर बेज दूँगा ठीक है यह हो जागा 3x plus 2y equals to 12 12 उधर जागा तो positive वजागा ने यह तुमारा दूसरा equation है हम क्या करते हैं हम x और y का दो-दो value find करते हैं दोने equation के लिए find करेंगे box बनाएंगे ऐसे दिए ऐसे दिए x लिखे y लिखे इसके लिए ऐसे कर दिए फिर यहाँ पर वैसे एक box बनाएंगे बीच से line घीचेंगे इसका 3 टुकड़ा करेंगे x और y लिखेंगे अग x और y का value find करते हैं तो देखो अगर हम यहाँ पर x का value 0 लेते हैं तो y कितना हो जागा x का value 0 र हो जाएगा x का value 0 लिए तो यह वला part खत्म हो गया 2 y is equal to 12 हो गया तो y कितना हो जाएगा 12 by 2 वह हो जाएगा 6 simply आ गया तो मैं अच्छे समझ में आ रहा होगा अब यहाँ पर अगर हम y का value 0 लेते हैं चलो y का value 0 लेते हैं तो क्या हो जागा 3 4s are 12 होता है मतलब कि x का value 4 आ ज यहाँ पर फिर तुमारा दूसरा point क्या है x का value 1 और y का value 2 आ एकस का value 1 और y का value 2 मतलब यहाँ पर चिक है तरे पूयंट गया वो जा रहा है यार्ट क्या दिक्कत है इसको मज़ी समझनी है तो ऐसे तुम यहाँ पर नोटिस कर ओगे कि यह लाइन कुछ ऐसे बार याइन बन रहा है ना यह लाइन कुछ ऐसे बन रहा है मैं स्ट्रेट बनाने के कोशिस कर रहा हूं तुमनों हमें से स्केल से ही बनाना मतलब लाइन लीचना अब देखो पहले वाल एक्वेशन के लिए हमने दोनों X और Y के वैल्यू को प्लॉट कर लिया अब हम दूसरे वाल एक्व हं और दूसरे वले वैल्यू कि आ है एक्वेशन को राइसका वैल्यू 4 है Y का वैलयू 0 है अक्सका वैल्यू 4 है और Y का मतलब 1 पी होगा है ना तो इसका मतलब ये कुछ ऐसे काटेगा है ना रुप जाओ यहां से ट्रॉब ऐसे कुछ काटेगा ठीक है यहां पर वैल्यू कहा था फोर और जीरो था लिखना भूल गया अब देखो यहां पर वैल्यू ने अच्छे से ड्रॉण नहीं किया है लाइन इसले थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है यह लाइन कुछ ऐसे ड्रॉण होगा जिससे टू और थ्री पड है यहां पर जिस पॉइंट पे कट हो रहा है वो पॉइंट है तू और थ्री एक्स का कर रहा है और उसी triangle का हमें vertices find कंले बोल रहा है Sisri vertices बोल रहो coordinates find करने बोल रहा है तो हम coordinates find कर लेंगेłos हमारा क्या-क्य Algun जाय है 1 aque also minus 1 pró minus 1 रूको यहलो पहंच से लिक देता हूँ हमारा क्या-क्योडिनेट्स आ रहा है हमारा coordinates आ रहा है minus 1 और 0 टेक तो यह तिनों कोडिनेट्स निकल गए तुमने ट्राइंगल को सेड कर दिया और तुमने ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर लिए यही तुम्हारे पुछन में था तो अब हमें पड़ते आगे हमारे अगले टॉपिक की तरफ अब हम लोग सब्सक्रिटिशन में चीखेंगे इ और इसलिए ध्यान से देखना भौत ईजी सा में था जाए गोई तुम्लोग हो ठीक है कुछ नहीं होता है वैसे ही तुम्हें दुह एकुशन की वहन होता है क्या कि करेंगे हम y को दूसरे साइट भेज देंगे, तो यह हो जागा 14-y, तो यहां से हमें x का value मिल जाएगा, क्या हो जाएगा वो, 14-y, तो यह तुमारा होगा equation 3, तो अब हम लोग क्या करेंगे, now we will put the value of x in equation 2, ठीक है, यहां से जो हमें x का value मिला, वो हम equation 2 में डाल ठीक है, तो जैसे हम x का value यहां पर डालेंगे, पहले question 2 लिख देते हैं, क्या है question 2, x minus y equals to 4 है, तो यहां पर हम क्या करेंगे, x का value क्या आया था, क्या आया था, 14 minus y और यहां पर minus y है, तो यह लिख देंगे, equals to 4, यह क्या हो जाएगा, तुमारा 14 minus minus y, मतलब minus 2 y equals to 4, अब क क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, यह हो जाएगा, minus 2 y equals to 4 minus 14, यह क्या हो जाएगा, minus 2 y equals to minus 10, 14 में से 4 क्या होता है, 10 होता है, 10 होता है, 10 होता है, क्योंकि minus 14 है, अब क्या होगा, y equals to तुमारा हो जाएगा, minus 10 by minus 2, minus minus cancel होके plus हो जाएगा, और 2 cut के यहां पर 5 हो जाएगा, ठीक है 2 को 10 से डिवाइट करेंगे मजब 10 को 2 से डिवाइट करेंगे क्या होगा 5 हो जाएगा तो यहां से तमार y का value क्या हो गया 5 हा गया y का value क्या आगया 5 आगया अब कुछ नहीं करना ही है जो तुम्हार y का value 5 आया इसको तुम्हें इस वाले equation 3 वाले equation में पुट कर देना है, क्या करना है तुमको बताता हूँ, तो मैं ऐसे लिख लिख के करना है, ठीक है, यहाँ पे, नाओ, पुट दी वैल्यू अफ, वाई, इन, एक्वेशन, थी, ठीक है, एक्वेशन थी यह था, य का वैल्यू क्या आया था, तुम्हारा 5 आया था, तो क्या हो जाएगा, एक्वेशन को पकड़ो, उसमें एक वैरियेबल को एक साइड में रखो, बाकि दूसरे वैरियेबल को दूसरे साइड भेरता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक्वेशन को रखा, य को उधर भेज दिया, अब चाहेए तुम्हारा जो एक्वेशन वो कितना भी complicated हो, तुम लोग easily separate कर सकते हो, एक वैरियेबल को इस साइड में रखना एक वल्टुके, और दूसरे वैरियेबल को उस साइड रखना एक वल्टुके, और फिर कुछ नहीं करना है, यह यहां से जो तुम्हारा x या y जो भी तुमने यहां पर रखा है, उसका value जो आएगा, उसको किसी भी equation में put कर देना है, और उसके बाद तुम्हारा answer आ जाएगा, बहुत चीजगी, पहले तुम्हारा y का value य ए x का value तुमने जो भी लिया वो मिल जाएगा, उससे तुम हम उन्हें already example में solve कर रखा है, हम question number 2 से start करेंगे, तो यहां पर बहुत सारे लोग घबरा गए होंगे, s और t को देखकर, क्योंकि तुम लोग तो x और y को solve करते आ रहे थे, अचानक से s और t कहां से आ गया, तो डरने वाली कोई बात नहीं है, इसको हम बिल्कुल x और y वा equation 1, देखो, यहां पर मैं board में पढ़ा रहा हूँ न, तो मैं जल्दी वाजी में कुछ भी जल्दी जल्दी लिख देता हूँ, तुम लोग को न, proper detail में लिख रहा है, ऐसे तुमको लिखना चार रही है, from equation 1, तो हम क्या करेंगे, s इधर रहा, equal to देंगे, t को उधर बेज तो क्या हो जाएगा, 3 plus t, minus t उधर जाके plus t हो जाएगा, तो यहां से हमारा तीसरा equation निकल गया, ठीक है, हमने s का value find कर लिया, अब s का value कहां put करेंगे, equation 2 में, now we will put, put value of s in equation 2, ठीक है, ऐसे तुम्हें properly लिखके करना है, तो s का value है न, हम इस equation में डाल देंगे, तो s by 3 है, मतलब s के जगा पे हम क्या डालेंगे, 3 plus t by 3, समझ मारा है न, s के जगा पे, यह वाला s के जगा पे हमने इस value को डाल दिया, उसका क्या है, plus t by 2 equals to 6, अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना है, पहले LCM लेना है, तो इससे 2 multiply हो जाएगा, नीचे LCM ले जाएग 2 इससे multiply हो जाएगा, LCM 6 आएगा न, तो यह हो जाएगा, 3 plus 2 t, plus इससे 3 multiply हो जाएगा, यह हो जाएगा, 3 t, और नीचे LCM क्या आएगा, तुमारा 6 आएगा, अब equals to क्या है, तुमारा 6 है, मैंने थोड़ा बड़ा लिख दिया, विधर solve करना पड़ेगा, ठीक है, तो यह ह हो जाएगा, तुमारा, 3 t plus 2 t, 6 plus 5 t, 6 को उधर भेज देंगे, तो वह हो जाएगा, 36, 36 हो जाएगा, उसके बाद यह बचा तुमारा 5 t, फिर 6 उधर जाएगा, तो 36 से माइनस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, 36 से 6 गया, कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा, obvious सी बात है, तो T क्या हो जागा 30 by 5, तो T का value आ जागा यहां से 6, ठीक है, 5, 6 जा 30 होता है, अब यहाँ पर हमने T का value निकाल लिया, किसका value आया है, T का value आया, हम अब क्या करेंगे, यहाँ से S का value निकाल लिएंगे, ठीक है, Now, we will put the value of T in equation 3, third equation में हम T का value टा लेंगे, तो क्या हो जाएगा, S equals 2, 3 plus T, T क्या था तुमारा, 6 था, तो क्या आ जाएगा, S 9 आ जाएगा, तो तुम देख सकते हो, हमने बहुत easily, question number 2 का, जो तुमारा solution है, उसे find out कर दिया है, from substitution method, बहुत असान था, अब देखो, question number 3, question number 4 में, कुछ hard नहीं है, बहुत simple सा question है, उसी type का है, तुम लोग अराम से solve कर लोगे, यह root वाला question है, इसको solve कर लेते हैं, यह भी बहुत असान सा है, question 2 से find करते हैं, ठीक है, तुम्हें लिखने वाला काम कर लेना, अभी मैं लिखने वाला काम नहीं कर रहा हूँ, मैंने तुम्हें पिछले question में लिखके बताएगे, कैसे लिखना है, अब हम क्या करेंगे, 3x को इधर रहने देंगे, और minus 8y को इधर भेज देंगे, तो वो plus 8y हो जाएगा, मतलब root 8y, अब क्या हुआ, तुम्हारा x का value क्या आ गया, root 8, यह root 3 नीचे चला जाएगा, root 3, ठीक है, यह तुम्हारा x का value आ जाएगा, यह हो गया तुम्हारे equation 3, अब इस equation 3 को, हम कहाँ put करेंगे equation 1 में put कर देंगे, ठीक है, क्योंकि हमने equation 2 से find किया है, x का value, तो हम equation 1 में आप put कर देंगे, ठीक है, तो कैसे put करेंगे, चलो देखते जाओ, root 2, x के जगा पर यह लिखा जाएगा, root 8 by root 3y, ठीक है, plus root 3y, equals to 0, हमें इस वाले equation को अब solve करना है, बहुत मज़े से हम solve कर लेंगे, कुछ नहीं, सबसे पहले तो यह हो जाएगा तुम्हारा, देखो, root 2, root 8 को हम तोड़ते हैं, वो क्या हो जाएगा, 2 into 2 into 2, है ना, root 8 तो यही होता है, by root 3, plus root 3y, equals to 0, इधर हम लिखते हैं, यह तुम्हारा हो जाएगा, देखो, 2 अंदर चला जाएगा, root 2 तो यहां, 4 2 हो जाएगा, है ना, हो जाएगा ना, यह हो जाएगा, 2 into 2 into 2 into 2, by root 3, plus root 3y, यह भी y है, plus root 3y, तो यह क्या हो गया, देखो, यह पहले थो तुम्हारा, 2 2, बहार निकल जाएगा, 4 निकल जाएगा, है ना, 2 बार 2 है, 2 बार 2 है, 4 निकल गया, और root 3 गया, फिर यहां पर root 3 रहेगा, अब यहां पर हम देखो, LCM लेते हैं, अगर, तो यहां पर root 3 multiply हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, root 3 into root 3, 3 हो जाएगा, है ना, root cancel हो जाएगा, और 4 y plus 3 y, equals to तुम्हारा क्या था, 0 था, equals to क्या था, तुम्हारा 0 था, तो इससे तुम्हारा y का value क्या आ जाएगा, 4, 5, 6, 7, 7 y by root 3, equals to 0, root 3 उदर गया, तो 0 हो जाएगा, ठीक है, तो 7 y equals to 0 हो जाएगा, तो y equals to 0 by 7, 0 by 7 भी 0 ही होता है, तो equals to 0 हो जाएगा, तो इससे हमारा y का value 0 निकल गया, अब जैसे y का value 0 निकल गया, तो हम क्या करेंगे, इसको put करेंगे, third equation में, ठीक है, x का value find करेंगे, तो x equals to क्या होता है, root 8 by root 3 y, y का value क्या 0 है, तो इससे क्या x का value क्या आजागा, x का value 0 हो जाएगा, तो बहुत easily हमने question number 5 को भी solve कर लिया, उसी तरह से इन question number 6 को भी solve कर सकते हो, बहुत असान सा है, कुछ भी hard नहीं है, same process follow करना है, कुछ नहीं करना है, तुम्हें कोई भी एक variable को एक side रखना है, बागी दूसरे variable को दूसरे side ले जाना है, substitution method को follow करना है, substitute कर देना है, तुम्हारा answer बहुत असानी से आ जाएगा, ठीक है, I hope सब तुम्हें समझ में आ गया होगा, हमने आपे क्या किया, हमने second equation को लिया, second equation क्या था, root 3x minus root 8y equals to 0, इस equation को लिया, root 3x को इधर रने दिया, minus root 8y को उधर ले गया, तो minus plus हो गया, root 8y हो गया, तो x is equal to क्या है, root 8 3 को नीचे ले गया, तो root 3y, root 8 by root 3y, यह तुमारा 3rd equation आ गया, अब हमने कुछ नहीं किया, यह तुमारा 3rd equation आया है, इसे first equation ने पूट कर दिया, जो x का value आया, इसे first equation ने पूट कर दिया, तो क्या हो गया, root 2 into ये वाला value, है ना, root 2 into ये वाला value किये, plus root 3y equals to 0, उसके बाद जब हम इसको solve करते हैं, तो solve करने के बाद तुमारा y का value 0 आता है, तो y का value 0 आया, फिर हमने x का value find करने के लिए, यहाँ पर y का value put किया, जैसे हम यहाँ यहाँ पर y का value put करेंगे, x का value भी 0 आ जाएगा, बहुत असानी से हमने इस question number 5 को भी solve कर लिए, उससे हम इस question number 6 को भी solve कर सकते हो, अब आगे बढ़ते हैं, अब देखो, इस वाले question में, हमें 2 equation given है, एक ये equation है, एक ये equation है, और हमें क्या करना है, हमें m का value find करना है, मतलब यहां पर भी आम नहीं है, यहां पर भी आम नहीं है, फिर हम m का value question find कर लेंगे, मुझे पता है, मैं भी चब 10th class में था, मैं भी ऐसे कुछ सोचता था, ठीक है, देखो, तुम्हें actually ये find करना है, y is equal to mx plus 3, अब यहां से तुम्हें m का value find करना है, अब तुम common sense लगाओ, तुम यहां से m का value तभी find कर पाओगे, जब तुम्हें x का value और y का value पता होगा, obvious सी बात है, तुम्हें जैसे x का value पता चलेगा, y का value पता चलेगा, यह तो constant value पता चलेगा, x का value पता ही निकल जाएगा, तो सबसे पहले हम x और y का value find करना है, तो x और y का value कैसे find करेंगे, हम इन दोनों equation से find करेंगे, एक equation यह, एक equation यह, ठिक है, दोन equation को नीचे लिख देते हैं, एक तुमार equation है, 2x plus 3y equals to 11, ठिक है, यह तुमार equation 1 है, फिर एक equation है, तुमारा 2x minus 4y equals to minus 24, यह तुमारा दूसरा equation है, कुछ नहीं करेंगे, पहले हम तीसरे equation find करेंगे, कैसे हम यहाँ पर x का value find करते हैं, चीक है, x का value find करते हैं, कैसे find करेंगे, 2x होच गया हैगा, 3y को उदर भेज देंगे, 11 minus 3y, अब next step में हम x को इदर रखेंगे, 2 को नीचे भेज देंगे, यह तुमारा x का value आ गया, और यह हो गया तुमारा third equation, यह हमने कहां से find करा, यह हमने find करा first equation से, ठीक है, यह हमने कहां से find करा first equation से, यतना clear है, बहुत असान है, अब हम next step में बढ़ते हैं, हम x का value second equation में integrate कर देते हैं, हम क्या करेंगे, x का value second equation में integrate कर देंगे, ठीक है, x का value जैसी हम second equation में रखते हैं, यह ही पर रखके देखते हैं, 2 into 11 minus 3y by 2, पहली बात तो यह true to cancel हो जाएगा, फिर उसके आगे क्या है, minus 4y equals to 24, ठीक है, अब इसको आगे हम solve करते हैं, तो यह क्या हो जाएगा, 11 minus 3y, 11 minus 3y minus 4y equals to 24, तो यहाँ से यह क्या हो जाएगा, 11 minus 7y, 4, 5, 6, 7y equals to 24, कुछ नहीं, minus 7y धर रहाएगा, 11 उधर चला जाएगा, minus हो जाएगा, अब कुछ नहीं करेंगे, यह जो y का तुमारा value आया है, इसे हम यहाँ पर रखके x का value find कर लेंगे, ठीक है, y का value जैसे हम यहाँ पर put करेंगे, तो तुमारा x का value आजाएगा, x का value क्या आजाएगा, 11-3y था, 11-3y के जगा पर हो जाएगा, तो x का value तुम्हारा आ गया minus 2 और y का value आ गया तुम्हारा 5 क्या आया? x का value है minus 2 और y का value है 5 अब इन दोनों value को हमें यहाँ पर put करना है ठीक है? क्या हो जाएगा? y equals to mx plus 3 y के जगा पे हम क्या रखेंगे? 5 तो 5 is equal to m x के जगा पे हम क्या रखेंगे? x के जगा पे minus 2 plus 3 ठीक है? तो यह हो जाएगा तुम्हारा 5 is equal to minus 2m plus 3 कुछ नहीं करेंगे? 3 को इधर लेते आएगे तो 5 minus 3 हो जाएगा 2 तो 2 is equal to minus 2m ठीक है? अब minus 2 नीचे चला जाएगा तो यह कट जाएगा तो हो जाएगा minus 1 equals to m. तो m का value आगया तुम्हारा minus 1 m का value क्या आया? m का value आगया minus 1. I hope तो तुम्हें दिख रहा होगा यहाँ पर बड़ा करके लिख देता हूँ m equals to minus 1. यहीं तुम्हें find करना था x और y का value put करके ठीक है? बहुत असा कुशन था, simple सा कुशन था, डरने की कोई जुरत नहीं है basic common sense यूज करो के solve हो जाएगा बस तुम्हारा concept clear होना चाहिए बस process है, solve करते जाओ, करते जाओ, solve हो जाएगा अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले question की तरफ अब यहां पर बहुत सारे word problems आएगे, बहुत मजाएगा, मैं तुम्हें equation बनाके दूँगा, तुम्हों लोग खुद से solve करते जाना, ठीक है चलो start करते है पहला तुम्हारा क्या है the difference between two numbers is 26, one number is three times the other, find them, ठीक है तो देखो, दो number है, हम क्या करेंगे, एक number को x late कर लेंगे, दूसरा number को y late कर लेंगे let first number be x, let second number be y तो हमें क्या दिया हुआ है, the difference between two numbers is 26 मतलब कि x minus y क्या होगा, तुम्हारा 26 होगा यह हमें पहला दिया हुआ है और दूसरा क्या दिया हुआ है, one number is three times the other मतलब कि x is equal to three y, क्या दिया हुआ है, x is equal to three y one number is two times the other अब कुछ नहीं करना है, x का value तो यहीं मिल गया तो तुम x का value यहां integrate कर सकते हो, तुम्हारा third equation find कर नहीं की जुरत नहीं है second equation ही तुम्हारा third equation जैसे है, तुम्हारा x का value तो given नहीं है ना, three y तो हम three y को यहां पर रख लेंगे, क्या हो जाएगा, three y minus y equals to twenty six है ना, तो यहां पर three y minus y, मतलब two y हो जाएगा, two y is equal to twenty six आ गया तो y का value क्या आ जाएगा, twenty six by two, twenty six by two, thirteen, ठीक है, तो y equals to thirteen आ गया, अब हम x का value ऐसी find कर लेंगे, तो x का value क्या हो जाएगा, three y था, मतलब कि three into thirteen, three into thirteen का value, यह हो जाएगा, तुम्हारा thirteen, तो x आ गया, तुम्हारा two supplementary angles, exceed the smaller by 18 degree, find them, हम क्या करेंगे, एक larger angle को x ले लेंगे, smaller angle को y ले लेंगे, तब तो solve हो जाएगा, चलो solve करके देखते है, let larger angle be x and let smaller angle be y है न, अब देखो supplementary angle किसको बोलते हैं, जब कोई भी 2 angle का addition, 180 degree आता है, तो उसको supplementary angle बोलते हैं, यह तुम्हें पढ़ाई होगा, इसका मतलब x और y का जब तुम addition करोगे, जब तुम x plus y करोगे, तो वो कितना आना चाहिए, 180 degree आना चाहिए, और हमें क्या दिया हुआ है, जब तुम larger angle को smaller angle से subtract करते हो, तो 18 degree बसता है, larger angle तुम्हारा x है, तो जब x minus y करेंगे, तो कितना बचेगा, 18 degree बचेगा, तो यह तुम्हारे equation 1 है, यह 18 degree है, ठीक है, 180 मत समझ लेना, रोको, चोटा कर देता हूँ, यह तुम्हारा 18 degree है, यह तुम्हारे equation 2 है, अब हमें क्या गरना है, 3rd equation find करना है, हम यहीं से छोटा वाला find, बहुत असानी से find कर लेंगे, तो x का value, x is equal to y क्या कर देंगे, y को दर में देंगे, 18 degree plus y, है न, अब तुम्होंग इसल्व कर सकते हो, यार, x का value put करो, ठीक है, solve करते जाओ, x का value equation 1 में डालो और solve कर लो, असानी से solve हो जागा, एक निट में नहीं लेगा, मैं तुम्हें equation solve कर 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 देते जाता हूँ, 3 bats and 5 balls for 1750, find the cost of each bat and each ball, ठीक है, तो bat का cost को हम x assume कर लेते, ball का cost को हम y assume कर लेते, ठीक है, let the cost of bat be x, and let the cost of ball be y, तो क्या हो जाएगा, तुम्हारा, by 7 bats, तो यह हो जागा, 7 x plus 6 y equals to कितना हुआ, 3 800, ठीक है, literacy by 23 bats, बाद में क्या करती है, वो 3 x खरीती है, plus 5 balls, मतलब 5 y खरीती है, जिसका cost पढ़ता है उनको, 1750, ठीक है, यह तुम्हारे equation 1 है, यह तुम्हारे equation 2 है, equation 3 find कर सकते हो, कहीं से भी find कर लो, तुमको करें, तुमको अगर x का value यही से find करना है, तो तुम यही से find कर लो, 3 x equals to 1750, यह 5 y जो है, वो उधर चला जाएगा, उसके बाद क्या, x is equal to 1750 minus 5 y by 3, कुछ नहीं करना है, यह जो x वाला value है, इसको first equation में डालो, solve हो जाएगा, ठीक है, यह जो x वाला value आया, यह तुम्हारे equation में डालो, easily solve हो जाएगा, ठीक है, अब बढ़ते है हमारे अगले question की तरफ, इस question में क्या बोल रहा है, the taxi charges in a city, consist of a fixed charge, together with the charge for the distance covered, for a distance of 10 km, the charge paid is 105 and for a journey of 15 km, the charge paid is Rs. 155, what are the fixed charges and the per km charges, ठीक है, how much does a person have to pay for traveling a distance of 25 km, अब देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, एक सहर है, और वहाँ पर एक fixed charge टाक्सी का, मतलब तुमको उतना तो देना ही देना है, चाहे तुम 1 km ट्रावल करो, चाहे तुम 2 km ट्रावल करो, चाहे तुम 3 km ट्रावल करो, तुमको उतना fixed charge देना है, उ क्या करते है, लिट fixed charge, चाहे चाहे और टाक्सी बी एक्स, और हम क्या करेंगे, पर किलोमेटर चाहे को य ले लेंगे, लिट पर किलोमेटर चाहे और टाक्सी बी वाई, अब क्या दिया हुआ है, कि एक आदमी 10 km ट्रावल करेंगे, उसको 105 रुपए देना पड़ा, पहले तो fixed charge वो दे गया, उसके बाद, वो 10 km ट्रावल किया, मतलब 10y, ठीक है, पर किलोमेटर चाहे था, 10 km ट्रावल किया, 10y हो गया, और उसको कितना देना पड़ा है, टूटल 105 रुपए, ठीक है, तो यह हो गया तुमारे equation 1, उसके ठीक है, अब तुम्हें क्या करना है, कोई भी एक value find कर लो, x का value find करना बहुत असान है, तो तुम्हें x का value find कर लो, तो x का value find करो, 10y उधर चल जाएगा, 105-10y, यह तुमारे equation 3, बहुत असान ही से, तुमने equation 3 find कर लिया, अब तुम्हें कुछ नहीं करना है, नॉर्मल वही substitution method को follow करो, हो जाएगा, बस यहाँ पर जो देखो, यहाँ पर question क्या पूछ रहा है, यहाँ पर पूछ रहा है, how much does a person have to pay for traveling a distance of 25 km, मतलब तुम्हें x और y का value find करना है, उसके बाद तुम्हें क्या find करना है, तुम्हें x plus 25y का value find करना है, ठीक है, x plus 25y का value find करना है, यहीं त पहले तुम्हें लोग substitution method से x और y का value find कर लेना, बहुत easily find कर दोगे, मैंने आपर सब कुछ solve कर दिया, बस तुम्हें add subtract वगेरा करना है, ठीक है, वो तो बच्चो वाली चीज़ है, वो कर लोगे, उसके बाद x plus 25y का value find कर देना, वो आ जागा तुम्हार 25 km का charge, ठीक है, ज उसके अलावा जो तुम km travel कर रहा हो, उसका लग चाहज है, समझ में आगे होगा, I hope so, अब हम बाते हैं आगे, अब देखो, यह एकदम बच्चो वाला question है, एक fraction है, ठीक है, बोड रहा है, अब fraction become 9 by 11, if 2 is added to both numerator and denominator, सबसे पहले, हम लोग numerator को x लेते है, denominator को y लेते है, ठीक ह अब क्या बोल रहा है, अगर हम numerator और denominator दोनों से 2 add कर रहे है, मतलब x plus 2 और y plus 2 कर रहे है, तो value क्या बन जा रहा है, value बन जा रहा है, 9 by 11, ठीक है, यह तुमारा equation 1 है, फिर हम ही क्या बोल रहा है, अगर हम numerator और denominator से कितना add कर रहे है, 3 add कर रहे हैं, तो वो बन जा रहा है, 5 by 6 अगर हम numerator और denominator में 3 add कर रहे हैं, मतलब x plus 3, y plus 3 कर रहे हैं, तो वो क्या बन जा रहा है, वो बन जा रहा है, तुम्हार 5 by 6, तो यहां से आगे तुम्हार equation 2, तो अब हम क्या करेंगे, या तो हम x का value find कर ले, या तो y का value find कर ले, सबसे पहले, इसको easy way में 1 को तोड़ते हैं, x plus 2, पहले 11 इधर multiply करते हैं, 9 को इधर multiply करते हैं, तो यह हो जाएगा, 11 x plus 11 to 22 equals to, यह 9 को इधर किये, 9 y plus 9 to 18, ठीक है, यह तूटा, तूड़ गया ना, हा तूड़ गया, अब हम क्या करेंगे, बहुत easily find हो जाएगा, 11 x equals to 9 y plus 18 है, 22 उधर जाएगा, तो माइनस 22 हो जाएग तो यह बचेगा, minus 4, ठीक है, तो तुम्हारा x हो जाएगा, 9 y minus 4 by 11, यह तुम्हारा आगया, third equation, यह 11 है, यह आगया, तुम्हारा third equation, अब कुछ नहीं करना है, यह जो x का value है, इसको तुम्हें यहाँ पे रखना है, ठीक है, तुम जैसे x का value यहाँ पे रखोगे, उसके easily solve कर पाओगे, यह तुम्हें पहले क्या करना, पहले इसको तोड़ लेना, 6 question multiply कर लेना, 5 question multiply कर लेना, उसके बाद, जो final value आएगा, उसके x का value रख देना, बहुत easily solve हो जाएगा, बहुत, अब तो basic वाला चीज है, मैंने main equation form कर दी है, अब बढ़ते हमारे अगले question की तरफ अब देखो, यह 3.2 का last question है, ध्यान से सुनोगे तो बहुत मजा आएगा, लेकिन ध्यान से नहीं सुनोगे तो थोड़ा घरबर हो जाएगा, देखो, बहुत, मतलब question है थोड़ा घुमा की पूचा गया है, मजा बहुत आएगा, ध्यान से सुनना, 5 year hints, मतलब आज से 5 साल बाद, the age of Jacob will be 3 times of his son, ठीक है, पहने में माल लेते हैं, आज Jacob का age x है, ठीक है, let present age of Jacob bx, ठीक है, और उसका बेटा का उमर अभी present में y माल लेते हैं, let present age of his son b y, है ना, हमने x of y late कर लिया, तो में क्या बोल रहा है, 5 साल बाद, ठीक है, तो हम क्या कर लेंगे, x plus 5 कर देते हैं, और y plus 5 कर देते हैं, दोनों साइट 5 कर दिये, प्लस, ये किस के लिए है, after 5 years के लिए, ठीक है, after 5 years, after 5 years, हमने क्या किया, x plus 5 कर दिया, और y plus 5 कर दिया, मतलब Jacob के age से 5 साल बढ़ा दिया, और उसके बेटे के age से भी 5 साल बढ़ा दिया, 5 साल बाद तो दोनों के age से 5 साल बढ़े गए गई ना, तो क्या बोल रहा है, the age of Jacob will be 3 times of his son, मतलब Jacob का age क्या होगा, अपने son से 3 गुना जादा होगा, तो 3 से multiply कर देते हैं, उसके बेटे का age का, तो यह हो गया तुमारा पहला equation, Jacob का age कितना होगा, 5 साल बात, देखो, 5 साल बात Jacob का age होगा, x plus 5, तो उसके बेटे का age कितना होगा, y plus 5, और 3 गुना जादा, क्योंकि यहाँ पर दिया गया है, कि Jacob का age जो है, वो अ आगे वही दिया हुए, ठीक है, but, 5 years ago, Jacob age was 7 times of his son, ago मतलब before, ठीक है, before 5 years, तो कुछ नहीं करेंगे, पहले हम दोनों से 5 subtract करेंगे, है न, x-5 और y-5, bracket जाएते हैं, क्या बोल रहा है, Jacob का age क्या था, 7 times of his son, यहाँ पर 7 लगा देंगे, तो यह तुम्हारा equation 2 बन जाएगा, बहुत easily हमने equation 1 और 2 solve कर लिया है, मतलब find कर लिया है, अब हम क्या करेंगे, हम x या y का value find कर लेंगे, ठीक है, चलो first equation से find कर लेते हैं, क्या करना है हमको, x plus 5 equals to, पहले इसको तोड़ते है, 3y, और 5 से multiply होगा तो 5 315 हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ से हम अगर x का value find करना है तो x को इधर रखते हैं, यह हो जागा 3y, 15 में से 5 गया, तो यह हो जागा 10, तो x का value आ गया, 3y plus 10, अब कुछ नहीं करना है, इस value को, x का value को तुम यहाँ पे रखके डाल दो, तुरें तुमारा answer आ जाएगा, इस x के value को यहाँ पे डालो, जो आया है, और तुमारा answer निक अब निक्स्ट, जो तुमारा answer निक्स्ट, वो तुम्हे सुधानसु बढ़िया पढ़ाएंगे, अगर तुम्हे वीडियो अभी तक पसंद आ रहा है, तो वीडियो को लाइक करके चाल को सब्स्क्राइब कर देना, और अपने दोस्तों के साथ प्लीज सेयर करो, इसलिए वीडियो का रीच में हलता है, और मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं और भी ऐसे वीडियो बना पहू हूँ, तूकि मैं हैक्स के वीडियो बनाने में सबसे जादा वक जाता है, प्रौपर तयार ही करना पड़ता है, हमें खुद भी कॉंसेप्स को रिवाइस करके, एक्सर इसको समझ देख लिए हम यहाँ पर एक example लिए है और इस example question को अगर हम solve करेंगे तो हमें clear हो जाए कि elimination method का use कैसे किया जाता है तो हमारे पास example में दो equation से एक equation हमें एक plus x plus y equals to 5 और दूसरा equation है 2x minus 3y equals to 4 elimination method में क्या किया जाता है न कि हमें किनी भी किनी दो coefficient को equal बनाना पड़ता है coefficient क्या है तुम्हारा यह जो 2x है यह coefficient है x तुमारा coefficient है y coefficient है 3y coefficient है यह सारे coefficient है तो हमें दोनों equation के इसी भी एक coefficient को equal बनाना पड़ता है यानि कि एक pair of coefficients को हमें equal बनाना पड़ता है मतलब क्या है? अगर यहाँ पर 2x है तो अगर हम equation 1 के x को भी अगर हम 2x बना दे तो हमारा काम हो जागा या फिर यहाँ पर 3y है तो equation 1 के y वाले part को भी अगर हम 3y बना देते हैं तो भी हमारा काम हो जागा तो हम क्या करेंगे? यहाँ पर हमारे लिए easy क्या होगा? पहले यहाँ पर mention कर लेते हैं यह है तुमारे equation 1 यह है तुमारे equation 2 अब हम क्या कर सकते हैं? कि equation 1 के x वाले part को अगर हम 2x बना दे तो हमारे लिए easy भी होगा और उसे हमारा question भी solve जागा, तो उसके लिए क्या करेंगे, हम पूरे equation 1 को 2 से multiply करेंगे, तो पहले हम यहां mention करना होगा, क्या mention करना होगा, multiplying 2 in equation 1, equation 1 में 2 multiply करेंगे, तो 2 आएगा, फूरे bracket में equation 1 आजागा, x plus y equals to 5, multiply करने पर तुमारा x 2x बन जागा, और y 2y बन जागा, और 5 तो जागा, यह तुमारा नया equation मिलेगा, तुम्हें 2 से multiply करने पर जिसे हम equation 3 बोल सकते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, कि equation 3 जो आएगा, यहां पर 2x और equation 2 का 2x, यह दोनों equal coefficient होगा, यहां पर 2x है और यहां भी 2x है, तो हमें equal coefficient मिल गया, तो अब यहां पर हम elimination method लगा सकते हैं, elimination method में क्या होगा, कि हमारा 2x और 2x cancel हो जागा, यहांनि कि हमारा एक element पूरा cancel हो जागा, जिससे कि हमारा y का value निकल का जागा, देखो कैसे होगा, हम क्या करेंगे, कि equation 3 में से equation 2 को subtract करते हैं, तो पहले हम यहां लिखेंगे, subtracting, subtracting, equation 2 from 3, दो हम पहले equation 3 को यहां पर लिख लेते हैं, 2x plus 2y equals to 10, equation 2 को हमें इससे subtract करना है, तो हम equation 2 को भी लिखें लेते हैं, 2x minus 3y equals to 4, subtract करेंगे, तो यहां पर बीच में minus का sign लगेगा, अब subtract होगा, तो 2x और 2x minus हो जागा, 2x में से 2x जागा, तो कुछ नहीं बचागा, तो 2x और 2x को बोल सकते हैं, यह cancel हो गया, अब minus minus का sign मिलके हैं, पर plus का sign मन जाएगा, तो हम 3 plus 2 करेंगे, तो हम भी मिल जागा, 5y, अब 10 में से 4 जागा, तो बचेगा, तुम्हारे पास 6, 5 तुम्हारा right side आएगा, तो यह हो जागा, तुम्हारे y का value आएगा, तुम्हारे पास 6 by 5, तुम्हारे पास y का value आगया, अब एग बार तुम्हारे पास y का value आगया, तो यहाँ पर तुम्हारे पास y का value आगया, तो यहाँ पर तुम्हारे पास y का value आगया, तो यहाँ पर तुम्हारे पास y का value आगया, तो यहाँ पर तुम्हारे पास y का value आगया, तो यहाँ प हम लिखते हैं substituting value of value of y in equation 1 equation 1 में हम y के value को substitute करेंगा equation 1 क्या है हमारा x plus y equals to 5 है y का value हमें पता है तो हम y के जागा पर 6 by 5 दिख सकते हैं तो x plus 6 by 5 equals to 5 हो जागा 6 by 5 right side आएगा तो plus का sign minus में बदल जागा तो 5 minus 6 by 5 हो जागा इसे हम solve करेंगे तो कि एलसी हम हो जागा 5 cross multiplication होगा यहां पर 25 और minus 6 इसे हम solve करेंगे तो हमारे पास मिलेगा हमें 25 में से सिख जागा तो तुमारे बद बचेगा 19 by 5 यह आ जागा तुमारा x का value हो जागा तुमारा 19 by 5 तो इस तरह तुमारा यहां पर x का value आ गया जो कि है 19 by 5 और यहां पर y का value आ जो कि है 6 by 5 और यहोग तुम्हें clear होगा कि elimination method किस तरह सबख करता है मैं फिर से तुम्हें एक बार explain कर देता हो हमें यहां पर दो equation दिया गया था एक x plus y equals to 5 और एक 2x minus 3y equals to 4 हमें क्या करना था हमें किनी भी एक pair of coefficient को equal बनाना था तो हमने क्या किया यहां पर already हमारे पास 2x तो हमने equation 1 वाले x को भी 2x बना दिया उसको उसको 2x बनाने के लिए हमने क्या किया पूरे equation में हमने 2 को multiply कर दिया तो हमारा एक नया equation मिला हमें 2x plus 2y equals to 10 इसे हमने equation 3 बोल दिया equation 3 के बनने के बाद हमारा coefficient equal हो गया यहां भी 2x आ गया equation 2 में हमारे पास 2x था तो हमारा एक pair of coefficient equal हो गया इतना ही काफी है हमारे लिए question solve करने के लिए तो हमने क्या किया यहाँ पे equation 2 में से equation 3 को subtract कर दिया सब्ट्राक किया तो 2x और 2x cancel हो गया हमारे पास बस y वाला पार्ट बचा तो हमने y वाले पार्ट को solve करके निकाल दिया 6 by 5 अब हमें y का value मिल गया तो हमने y के value को equation 1 में substitute कर दिया यहाँ पे x plus y 5 है तो हमने y के जगए 6 by 5 को put किया उससे हमारा x का value भी निकल के आगे जो कि था 19 by 5 इस तरह से हमने elimination method के through x और y का value निकाल दिया आयोब तुम्हें clear होगा कि elimination method यहाँ पे कैसे काम किया और हमने किस तरह से x और y के value को निकाला तो हम exercise के question को solve करना शुरू करते हैं हमारे question number 1 ने इसी question को मैंने as example लिया था और तुम्हें solve करके बताया था elimination method को तो question number 1 हमारा already solve हो चुका है तो हमें अब दोबारा solve करने का ज़रूत नहीं है अब question number 2 को देखते है question number 2 है क्या तुम्हारा यहाँ पर हमें 2 equation दिया गया 3x plus 4y plus 10 और 2x minus 2y equals to 2 और हमें इन दोनों equation को solve करके हमें x और y का value निकालना है तो हम यहाँ पर दोनों equations को एक बार mention कर लें हमारा पहला equation क्या है 3x plus 4y equals to 10 यह equation 1 और equation 2 है तुम्हारा 2x minus 2y equals to 2 यह equation number 2 अब हमें क्या करने किनी दो coefficient को equal बनाना है तो यहाँ पर हमारे पास 4y है यहाँ पर 2y है तो अगर हम इस equation में 2 को multiply कर दें तो यह तुम्हारा 2y जो है यह 4y में convert हो जागा जिससे कि हमारा यह वाला coefficient equal हो जागा यहाँ पर 4y है और यहाँ भी 4y हो जागा तो हम वही करते है multiplying 2 in equation 2 equation 2 हम 2 से multiply करेंगे तो हो जागा 2x minus 2y equals to 2 bracket में multiply करेंगे तो answer आएगा तुम्हारा 4x minus 4y equals to 2 यह तुम्हारा equation 3 बन जागा यहाँ पर 4y है यहाँ पर 4y हो गया हमारा काम यहाँ पर बन गया हमें बहुत easily हमने 2 coefficient को equal बना दिया अब ज़रूरी नहीं कि हम हर बार equation को subtract करें हमें बस eliminate करना किसी भी एक coefficient को तो उसके लिए हम add भी कर सकते हैं तो यहाँ पर हम add करेंगे हम क्या करेंगे adding equation 1 in equation 3 equation 3 आगया हमारा 4x minus 4y equals to 2 equation 1 आगया हमारा 3x plus 4y equals to 10 यहाँ पर plus का sign आएगा 4x plus 3x हो जागा तुम्हारा 7x 4y और 4y तुम्हारा हो जाग कैंसल और sorry यहाँ पर यह जो equation 3 यहाँ पर यह 2 भी तो 2 से multiply होगा तो यह 2 नहीं यहाँ पर यह 4 होगा यहाँ पर यह 4 होगा तो यहाँ 10 plus 4 14 हो जागा अब 7x equals to 14 है 7 right side आएगा तो एक्स निकल के आएगा तुम्हारा 14 by 7 तो 7 1-7, 7 to 14 एक्स तुम्हारा 2 निकल के आगया एक्स का वैल्यों में मिल गया 2 अब एक्स के वैलू को हम किसी भी एक equation में put करके हम substitution में ख़ए तो हम एक्स के वैलू को substitute करेंगे तो equation 1 में हम एक्स के वैलू को substitute करता है तो यहाँ 3x के जागा पर हम 3 into 2 कर सकते हैं तो हमने 3 into 2 किया प्लस 4y इक्वास टो 10 3 तू जाज 6 प्लस 4y इक्वास टो 10 6 तुम्हारा राइट साइड आएगा तो माइनस में बदल जाएगा तो 4y इक्वास टो 10 माइनस 6 4y इक्वास टो 4 अब 4 राइट साइड आएगा तो डिवाइड हो जाएगा 4 से तो y इक्वास टो 4y 4 4 और 4 एंसर मिल जाएगा 1 तो y का वैलू तुम्हारा निकल के आजाएगा 1 और x का वैलू यहां से तुम्हें 2 मिला थो बहुत यही था question number 2 हमने y और x का वैलू फाइंड कर लिया अब हम अगले question की तरफ बढ़ते हैं अब बढ़ते question number 3 की तरफ यह भी तुम्हारे question number 2 के जैसा यह यहां पर भी हमें 2 equations दिये गए हैं एक है है तुम्हारा 3 x minus 5y minus 4 equals to 0 तुम्हारा है equation number 1 equation number 2 है तुम्हारा 9 x equals to 2y plus 7 यह तुम्हारा equation number 2 अब equation number 2 जो है थोड़ा अलग सा दिख रहा है इसे हम थोड़ा simplify करने कोसिस करेंगे हम क्या करेंगे 2y को left side की तरफ लेंगे तो 2y तुम्हारा minus 2y बन जाएगा और यह यह हो जागे equation number 1 में हम क्या करते हैं minus 4 को right side पर भीज जैते हैं जिसे कि तुम्हारा equation बन जाएगा 3 x minus 5y equals to 4 हमने कुछने कि हमने थोड़ा elements को इधर उधर किया जिसे कि तुम्हारा दोनों equation एक जैसा दिखने लगे और हमें solve करने में आसानी तो यह तुम्हारा equation 1 बन गया यह तुम्हारा equation 2 बन गया अब हमें क्या करना है हमें किसे भी coefficient को equal बनाना है तो यहाँ पर तुम्हारा 3 x से यहाँ पर 9 x में क्या कर सकते हैं 3x में 3 multiply करेंगे, यानि कि हम equation number 2 को 3 से multiply कर देंगे, तो तुम्हारे 3x, 9x बन जागा, तो यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, multiplying, multiplying, 3 in equation 2, equation 2 में 3 multiply करेंगे, तो कुछ ऐसा दिखे है तुम्हारे equation, 3 into 3x minus 5y equals to 4, हमने 3 से multiply किया, तो हमारा 3, 3 जा 9x हो जागा, यहाँ पर, minus 15y हो जागा, equals to 12 हो जागा, अब तुम्हारा यह हो गया, equation number 3, हमने 9x, यहाँ पर equation number 3 में, और equation number 1 के 9x को equal कर दिया, हमने एक coefficient को equal बना दिया, अब हम इन दोनों को आपस में subtract कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, आप लिखेंगे, subtracting, subtracting, equation, 1 from 3, तो हमारा equation number 3 है, 9x, minus 15y, equals to 12, हमें यहाँ equation number 1 को subtract करना है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे, 9x, minus 2y, equals to 7, यहाँ पर आगा, minus का sign, 9x, 9x, minus करेंगे, तो 0 हो जागा, हमने यहाँ यहाँ पर directly cancel भी कर सकते हैं, यहाँ पर minus, प्लस हो जागा, 15y में हम प्लस 2y करेंगे, तो हमारा क्या हो जागा, यह हो जागा, तुमारा minus 13y, 12 में से 7 जागा, तो तुमारे पास बचेगा, यहाँ बचेगा तुमारे पास 5, अब minus 13 को right side में बेजेंगे, तो तुमारा हो जागा यह, 5 by minus 13, y आ गया तुम्हारा 5 by minus 5 by 30 यह तुम्हारा y का value आ गया अब हम y के value को किसी भी एक equation में substitute करेंगे तो तुम्हारा x का value भी निकल के आ जागा तो हम क्या करते हैं substituting value of y substituting value of y in equation कौन से equation को select करें हम equation 1 में substitute कर देते हैं एक equation 1 है क्या तुम्हारा 3x minus 5y minus 4 equals to 0 है यहां पर हम y के value को substitute करेंगे तो क्या आ जागा हम तुम्हारा 3x minus 5 y यह तुम्हारा minus 5 by 13 माइनस में कि फोर इदार आया तो यह तुम्हारा फोर है अब इसे हम solve कर लेते हैं तो यहां पर हो जागा तुम्हारा 3x माइनस माइनस प्लस हो जागा तो यहां 5525 प्लस 25 by 13 equals to 4 यहां पर तुम्हारा LCM हो जागा 13 यहां पर 13 3 सा मैंटिप्लाइब हो जागा 39 x यह प्लस में 25 प्लस में 25 प्लस टूप इकवस टूप प्लस में यह प्लस टूप इस चोटे से बॉक्स में यहां पर जोप जागा तो तुम्हारा ओजागा 39 x प्लस टूप इकवस टूप इकवस टूप इकवस टूप इकवस टूप इकवस टूप बॉक्स में यहां पर जोपे स्पेस कम बचा है हमारे पास वहां पर क्या है 39 x इकवस टूप 27 इससे क्या निकलेगा हमारा मैं लिख देता हूं में x इकवस टू 9 by 13 इस होगे तुम्हारा 9 by 13 वाई आया तो तुम्हारा माइनस 5 by 13 तो इस तरह तुम्हारा question number 3 solve हो गया x और y का value निकल के आगया अब देखते question number 4 अब देख लेते question number 1 का जो part 4 है यह भी इसमें भी इसे में elimination method यूज करके x और y का value निकालना है यहां पर x और y तुम्हें फ्रेक्शन में दिया हुआ है तो इसे हम पहले तो simplify करना पड़ेगा जैसे हम पहले लिख लेते हैं यहां पर equation 1 है तुम्हारा x by 2 plus 2y by 3 equal to minus 1 इसे पहले हम simplify करते हैं simplify करेंगे तो 2 और 3 का मारा LCM आ जागा 6 यहां पर cross multiplication होगा तो 3x बन जागा यह 3x plus में यहां पर cross multiplication हो जागा तो होगा तुम्हारा 4y equal to minus 1 6 को right side भेजेंगे तो 6 into minus 1 होगा तुम्हारा equation बन जागा 3x plus 4y equals to minus 6 यह बना तुम्हारा proper equation number 1 simplify होने के बाद उस तरह से equation 2 जो है इससे भी हम simplify करते हैं यहां पर x minus y by 3 equals to 3 x को हम x by 1 भी लिख सकते हैं तुम्हारा LCM आ जागा इसका 3 cross multiplication होगा तो तुम्हारा यह 3x हो जागा minus में y हो जागा equals to 3 3 right side आएगा तो 3 3 जा 9 हो जागा 3x minus y equals to 9 यह 4 नहीं यह 9-3 x मेरेस करके दुवारा लिख देता हूं 3x minus y equals to 9 ठीक है यह तुम्हारा simplify होने के बाद equation number 2 आ गया अब हम directly subtract कर सकते हैं equation 1 को और equation 2 को क्योंकि यहां पर 3x और 3x already equal है हमें इसमें और कुछ simplification करने का ज़रूत नहीं हमें बस fraction से इस form में convert करना था अब हम directly equation 2 में से equation 1 minus कर देते हैं क्योंकि हमार पास 3x और 3x दोनों coefficient शेम है अल्रेडी पहले से तो हम minus करेंगे 3x minus y equals to 9 और और subtract करेंगे में इसमें से 3x plus 4y equals to minus 6 यहां पर आगा माइनस का साइन subtract करेंगे तो तुमारा 3x और 3x cancel हो जागा यह माइनस माइनस प्लस बल जाएगा तो यहां हो जागा तुमारा minus 4y में अगर हम minus y करेंगे तो हमारा हो जाग तो हमारा हो जागा minus 5y equals to यहां पर minus 6 x minus plus हो जागा तो 6 plus 9 हो जागा तुमारा 156 plus 9 हो गया 15 5-5 right side आएगा तो तुमारा आजागा तो मैंस 5 इसमें डारेक्लिक यार्यक गान्स 3 तो वाई का वैल्यू आ गया –3 तो यहां डारेक्ट ली वाई के वैल्यू को किसी फिर की क्वेशन में सब्सेटिटूट करें तो में करें तो तो तुम्हें आप लिख सकते हो सब्स्ट्रीटिटिटिटिंग वाल्यू जो तुम्हें सेंटेंस बताएं क्या करना है वाई का वाल्यू हो तुम्हारे पास माइनस थी तो हम यहां पर लिखेंगे यहां पर अलग से सॉल्व करेंगे तो إن पुऊर्थ हिसार 2 माईनस का साहीन दो माईनस 12 हो जाएगा थी एकस स्टर माईनस शिक्स माईनस 2 इदल यहागा थी में बनदन जाएगा तो 3x equals to minus 6 plus 12 minus 6 plus 12 हो जागा तुम्हारा plus 6 तो यह हो जागा तुम्हारा 3x equals to 6 x हो जागा 6 by 3 3 बंज़ा 3 3 2 या 6 x आगे तुम्हारा 2 तो इस तरह से तुम्हारा y आया minus 3 और x आया तुम्हारा 2 I hope तुम्हें समझ में आगया होगा कि x और y का value कैसा निकाला हमने मैं फिर से बता दे रहा हूं हमारे पास यह दोनों equation था हमने पहले दोनों equation को simplify किया क्योंकि यह fraction form में था simplify करने के बाद हमारे equation 1 बंगे 3x plus 4y equals to minus 6 equation 2 बंगे हमारे 3x minus y equals to 9 यहां पर 3x और 3x हमारे coefficient पहले से equal था तो हमने equation 1 में से equation 2 को minus किया minus किया तो हमारे पास y का value निकल के आगा minus 3 y के value को substitute किया यहां पर हमने डाला minus 3 उसे इस equation को solve करने के बाद हमारा x का value भी निकल के आगया जो कि था तुमारे 2 तो इस तरह तुमारा x और y का value निकल के आगया अब बढ़ते हैं अगले question के अब question number 2 देख लेते question number 2 का जो first part है इसमें क्या बोला जा रहा है if we add 1 to the numerator and subtract 1 from the denominator a fraction reduces to 1 it becomes 1 by 2 if we only add 1 to the denominator what is the fraction हमें यहां पर fraction निकालने के लिए बोला जा रहा है let numerator equals to x और let denominator denominator equals to y तो हमारा numerator अगर x और denominator अजार y है तो हमारा fraction क्या होगा fraction हो जागा हमारा x by y हमें क्या बोला जा रहा है अगर हम numerator में 1 आड़ करते हैं तो हम यहां numerator में 1 आड़ कर देते हैं और subtract 1 from the denominator और denominator से अगर हम 1 subtract कर देते हैं तो हमारा fraction जो है वह 1 के इक्वल हो जाता है यानि कि इसका वैल्यू जो है वह 1 के इक्वल हो जागा वही question का दूसरा पार्ट क्या बोल रहा है हमारा fraction है x और y इसमें अगर हम denominator में सिर्फ 1 एड़ करते हैं तो हमारा fraction का वैल्यू होगा यह 1 by 2 हो जाएगा तो इस तरह से तुम्हारे यह equation 1 हो जागा और यह तुम्हारा equation 2 हो जागा अब हमें 2 equations मिल गए equation 1 और 2 अब हम बहुत ही easily x और y का value निकाल सकते हैं इससे solve करके elimination method के through तो पहले equation 1 को हम solve करते हैं इससे simplify करते हैं सिंप्लिफाइब करेंगे तो क्या होगा तुम्हारा y-1 right side में आ जागा तो हो जागा तुम्हारा x-1 equal to y-1 अब क्या करते हैं य को left side बेश देंगे तो यह तुम्हारा बन जागा x-y और plus 1 को right side में लिया आते हैं यह तुम्हारा बन जागा equation 1 को simplify किया अब equation 2 को simplify करते हैं 2 को simplify करेंगे अगर तो यहां पर भी y प्लस 1 right side आएगा तो यह हो जागा तुम्हारा x equals to 1 by 2 y plus 1 x equals to y plus 1 by 2 2 को इदर बेज़ेंगा तो यह हो जागा तुम्हारा 2x equals to y plus 1 y चला जागा तुम्हारा left side पर तो हो जागा 2x minus y equals to 1 यह आगे तुम्हारा equation 2 simplify करने के बाद अब हमें coefficients को equal करना है तो हम क्या करेंगे जो हमारा equation 1 है इसमें हम 2 multiply कर देंगे 2 multiply करेंगे तो क्या होगा तुम्हारा यह कुछ इस तरह से बन जागा 2x minus y sorry 2x minus y equals to minus 2 इसमें हम 2 multiply कर रहें तो यह बन जागा 2x minus 2y equals to minus 4 अब हमारा coefficient equal हो गया अब हम इस equation से यह equation 3 जो बन के आया हमारा इसमें से हम equation 2 को minus कर सकते हैं माइनस करेंगे तो क्या होगा 2x minus 2y equals to minus 4 है और अधर है 2x minus y equals to 1 यहाँ पर subtraction का sign आएगा 2x 2x cancel हो जागा यह minus minus plus हो जागा तो 2y में अगर हम y add करेंगे तो यह बन जागा minus y equals to minus 4 में minus 1 करेंगे तो बन जागा minus 5 minus minus sign cancel हो जागा तो y तुम्हारा निकल के आगे 5 यानि कि y का value हो गया 5 अब इस y के value को किसी भी equation में substitute कर देते हैं तो हम equation 1 में y के value को substitute करेंगे तो क्या होगा यहां पर x है minus y minus y के जगा पर हम minus 5 लिखेंगे क्योंकि हम value को substitute कर रहे है equals to minus 2 5 तुम्हारा right side पर चला जागा तो यह हो जागा minus 2 plus 5 x का value निकल के आ जागा इसे solve करने के बाद 3 तो इस तरह से तुम्हारा बन गया y equals to 5 और x equal to 3 तुम्हारा x और y का value निकल के आ गया तो fraction क्या हो जागा हमारा numerator था x और denominator था y x है हमारा 3 और y है तुम्हारा 5 हम यहां पर what is the fraction पूछा गया था हमने x और y का value निकाल दिया और हमने numerator को x लेट किया था और denominator को y तो 3 by 5 तुम्हारा fraction निकल गया गया अब question number 2 के second part को देख लेते हैं यहां पर हमें बोला जा रहा है 5 years अगो नूरी वास twice as old as son 10 years later नूरी विल भी twice as old as sonu how old are नूरी और sonu यहां पर नूरी और sonu दो लड़का लड़की है हमें इनका age पता नहीं है हमें इनका age find करना है हमें बस इनका 5 years ago और 10 years later इस time period में इनके age का difference किया था हमें बस यह बताया गया हमें actual age का नंबर नहीं दिया गया और हमें उसी को find करना है तो अगर age हमें दिया नहीं गया है तो हम क्या करेंगे हम लेट करेंगे कि नूरी का age x है और sonu का age y है यह आज का current age है आज जो है नूरी इक साल की है और sonu y साल का है और पांच साल पहले क्या था यहांन की 5yrs अगो झारी आज अगर नूरी का age x है तो 5 साल पहले नूरी का age x – 5 हुआ करता हो करता होता है यह आज से आज से 5 पीछे जाएंगे हम और वही sonu का age और इन दोनों के एज के बीच में रिलेशन क्या है कि नूरी जो थी वो सोनू के एज के तीन गुना बढ़ी थी तो हम बोल सकते हैं कि अगर हम सोनू के एज को 3 से मल्टिप्लाई करेंगे तब जाके वह नूरी के एज का होगा 5 साल पहले हम यह कंडिशन मिल गया और एक कंड आज से दस साल बात क्या होगा नूरी जो है वो सोनू के दोगने ही ही हो जाएगी अगर अगर आज नूरी का एज है को तो दस साल बाद होगा x plus 10 और सोनु का एज होगा y plus 10 तो हम बोल सकते हैं कि अगर सोनु का एज में हम 2 से multiply करेंगे तब जाके वो नूरी के एज के equal होगा हम यह बोल सकते हैं तो हमारे पास यह दो equation मिल गए x minus 5 equals to 3 under bracket 3 minus 5 और हमेरे दूसरा equation मिल गया x plus 10 equals to 2 under bracket y plus 10 हमें यहाप सिप्लिफाइ करेंगे तो होगा तुमारा x minus 5 equals to 3y minus 15 y तुमारे इदर जागा 5 इदर आएगा तो यह हो जागा तुमारा x minus 3y minus 15 5 right side आएगा तो प्लस 5 हो जागा तो यह बन जागा तुमारा x minus 3y equals to minus 10 यह तुमारा equation 1 बन जाएगा उस तरह से हम इस वाले equation को भी simplify करते हैं तो यह होगा तुमारा x plus 10 equals to 2y plus 20 simplify करेंगे अगर 2y को left side बेज़ेंगे तो हो जागा तुमारा x minus 2y plus 10 right side आएगा तो 20 minus 10 हो जाएगा इसे solve करेंगे तो हो जागा x minus 2y equals to 10 यह आगे तुमारा equation number 2 हमें यह आपे दो equations मिल गए अब हम इन दोनों को solve करते हैं करेंगे तो हमें coefficients को equal करना पड़ता है पर यहां पर हमें coefficient को equal करने का जरूत नहीं क्योंकि जरूत नहीं क्योंकि x और x already equal है अब हम equation 1 में से equation 2 को subtract करेंगे subtract कैसे करेंगे x minus 3y equals to minus 10 है इसमें से x minus 2y equals to 10 को subtract करेंगे subtract करेंगे तो x और x cancel हो जागा minus sign minus sign मिलके यह पर plus sign बच जाएगा तो 3y plus 2y तुमारा हो जागा 3y plus 2y minus y हो जागा minus 10 में से minus 10 करेंगे तो यह बन जागा minus 20 minus और minus sign cancel हो जागा तुमारा y निकल के आगया y equals to 20 तुमारा निकल के आगया बचा x निकालना तो हम y के value को substitute कर देंगे equation number 1 में तो equation number 1 यह वाला है इस हमें पता नहीं into 3y हमें पता चल गया 20 है तो इसमें हम 20 multiply करेंगे equals to minus 10 3 to the 6 तो x minus 60 equals to minus 10 x equals to minus 10 60 आगा राइट साइड में तो जागा plus 60 plus 60 minus 10 कितना होता है तो जागा 50 तो तुमारा x निकल के आगया 50 y निकल के आगया 20 x किस का एज था? x नूरी का एज था मतलब कि नूरी का आज का current age है 50 और सोनू का आज का current age है 20 तो इस तरह से हमने नूरी और सोनू दोनों के age को calculate कर दिया elimination method का use करके मैं फिर से explain कर देता हूंने क्या किया नूरी और सोनू का age हमें पता नहीं था हमें आज का age find करना है नूरी का age हमने x guess किया सोनू का age हमने y guess किया 5 साल पहले क्या condition का 5 साल पहले x-5 करेंगे तो हमारा नूरी 5 साल पहले का age मिलेगा y-5 करेंगे तो हमें सोनु का 5 साल कुरान एज मिलेगा पर कंडिशन क्या था कि नूरी 3 टाइम ज्यादा बड़ी थी सोनु से 5 साल पहले तो अगर हम सोनु के एज में 3 मल्टिप्लाइ करेंगे तब जाके उसका एज नूरी के एज के बराबर होगा तो हमने वह यहाँ पे किय कि यहाँ हुआ हमया एक वीज गहाँ होता 10 साल बाद नूरी का एज एक प्लस 10 हो जाता यानि कि द साल बाद मिलेगों था में प्लस 10 करेंगे उसी तरह सोनु का एज में बें प्लस 10 करते और 10 साल बाद नूरी ट् fuck as old होती Sonu के, तो अगर हम Sonu के age में 2 multiply करेंगे, तब जा के हमें Nuri के age के equal मिलेगा, तो हमें एक दूसरा equation मिला, हमने इस equation को simplify किया, तो हमारे equation आए x-3y equals to minus 10, और दूसरा equation आए x-2y equals to 10, यहाँ पर हमने elimination method लगाया, पहले हमने y के value को calculate किया, फिर y के value को हमने replace किया, equation 1 में, और उसे solve करके हमने x का value भी निकाल दिया, और इस तरह से हमें Nuri और Sonu दोनों का age मिल गया, ठीक है, अब आगे बढ़ते है question number 3 के तरफ, अब question number 2 के third part को देख लेते हैं, यह question मैं तुम्हें पूरा solve करके नहीं बताऊंगा, मैं तुम्हें कुछ hints दे देता हूँ, कैसे कैसे इस question को solve करना है, मैं तुम्हें equations दे देता हूँ, तुम्हें equations को कुछ से solve कर सकते हूँ, substitution method से, और तुम्हारा answer निकल के आ जाएगा, यहां पर तुम्हें बोला जा रहा है कि the sum of digits of a two digit number is 9, also 9 times this number is twice the number, obtained by reversing the order of the digits, find the number, हमें sum of digits दिया हूँ, हमें ना number पता है ना हमें number के digits पता है, तो number के digits को हम let कर लेते है, once place का जो number है, once place digit, इसे हम y मान लेते हैं, और 10th place का जो digit है हमारा, 10th place digit, इसे हम x मान लेगा, तो हमारा पहला equation क्या आ जागा, x plus y equals to 9, यह हमारा equation number 1 होगा, क्योंकि हमें यहां बोला जा रहा है, कि sum of two digits of a number is 9, यानि कि हमारे दो digits है और इनका जो sum है वो 9 है, अब हमें आगे बोला जा रहा है, also 9 times this number, is twice the number obtained by reversing the order of the digits, अब digits हमें पता हैं, digits x और y है, तो number क्या होगा, number कुछ इस तरह से होता है, अगर हम 10x plus y कर देते हैं, तो यह तुम्हारा number हो जागा, मैं तुम्हें एक example के जो बताता हूँ, जैसे एक number है, 69, मैंने तुम्हें बताया कि अगर number इस तरह से निखलता है, 10x plus y number हो जाता है, तो अगर y तुम्हारा one's place है, जो कि है 9, और x तुम्हारा 10th place है, जो कि है 6, और मैंने बोलाए कि 10x plus y number हो जाता है, तो अगर हम इसमें 10 multiply कर देते हैं, तो तुम्हारा 60-60 हो जाएगा, प्लस में 9 तुम्हारा y जो है, वो हो जाएगा, तो 60 plus 9 तुम्हारा 69 number हो जाएगा, यह तुम्हारा प्रूफ हो गया, यह वाला equation, कि जब number नहीं दिया वा रहा था, और हम digits को guess करते है, x plus y, x और y, तो number इस तरह से निकला जाता है, 10x plus y तुम्हारा actual number है, जिसे हमने guess किया है, तो यह तुम्हारा number हो जाएगा, और हमें क्या criteria दिया गया है, criteria हमें यह दिया गया है, कि हमारे जो number है, यह 10x plus y, यह 9 times हो जाएगा, इसका जो 9 times है, यानि कि इस number को अगर हम 9 से multiply करते हैं, तो यह किस चीज़ के equal हो जाएगा, यह 2 times हो जाएगा, अगर हम इस digits को reverse कर देते हैं, और जो उसके बाद हमारे प करेंगे, तो हमारा y x के जगा पर आजागा, और x हमारा y के जगा पर आजागा, तो हमारे जो नया number बनेगा, वो तुम्हारा बनेगा, 10y plus x, 10y plus x तुम्हारा नया number बनेगा, और हम यही बोला जा रहा है, कि जो original number है, उसका अगर हम 9 times करते हैं, तो वो दोगुना हो जाए किस चीज़ के, अगर हम उस number के digits को उल्टा कर देते हैं, तो उसके बाद जो number फर्म होगा, उसका वो दोगुना होगा, तो यह जो है, यह तुम्हारा equation number 2 आ जाएगा, अब तुम्हें कुछ नहीं करना है, तुम्हें पता चलिया, यह दोनो equation कहां से आया, तुम्हें बस इ तुम्हें elimination method को execute करना, और इस तरह से तुम्हारा, यह question number 3 solve हो जाएगा, उसे तरह से question number 4 भी देखते है, इसमें क्या बोला जा रहा है, तो question number 3 किस तरह solve होगा, मैंने तुम्हें solve करके बता दिया, मैंने basically तुम्हें equations बता दिया दोनों, कि दोनो equation किस तरह से form होगे, इस त method आता है, हमने इस से पहले इतने सारे question practice की elimination में ठटके, तुम easily equation को solve कर पाऊगे, पर question number 4 जो है, इसे पूरी तरह तुम्हें खुरी solve करना है, यह मैं तुम्हें नहीं बताने वाला हूँ, इस question को solve करके इसका answer तुम comment section में दो, जो सबसे पहले answer देगा, उसे मैं reply करूँग सबसे इस देगे, आता है, यह मैं दोगी है, भीचा rasa यह जो, गीच करूँगअ छिम्हें धाये, आता है, उसे हैं स decor कर दो, फए 먹고 및 ठक दिछगधे थारो था तुम हूज, रखक बाऊ़ करूब से बताता है, प्यूरा है, बता हूजम थालेवरन है, यह हम पि Brenman का नहाए